Introduction to political theory BA program political science के ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज के इस Video में मैं आप सभी को बताने वाला हूं, जो आपके एग्जाम के पर्पज से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। इस Video को एंड तक जरूर देखना ताकि कोई भी टॉपिक आपसे मिस ना हो जाए। मैं Manish Verma, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। एक नजर हम अपने सिलेबस पर डाल लेते हैं ताकि जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए आपको देखने के बाद ये ना लगे भाई ये तो सिलेबस से बाहर क्वेश्चन आ गया है। आपको चैप्टर का थीम पता होना चाहिए और ये पूरा सिलेबस मैं पहले ही खत्म करवा चुका हूं, इसलिए अब जो मैं बताने वाला हूं इस Video के अंदर मैं आपको वो क्वेश्चन बताऊंगा जो अभी लेटेस्ट क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है और इसके बाद आपको ये वाली वीडियोस देख लेना है जिससे कि आपका टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो जाए। सिलेबस में जो चैप्टर्स दिया गया है इसमें यूनिट फर्स्ट है राजनीतिक सिद्धांत क्या है और इसकी क्या प्रासंगिकता है। राजनीतिक सिद्धांत का मतलब क्या होता है, what is political theory, that means जो हमें ये बताता है कि सोसाइटी के अंदर जो प्रॉब्लम्स हैं उसका सॉल्यूशन क्या होगा और अलग अलग पॉलिटिकल थिंकर्स के हम थॉट्स पढ़ते हैं Political Theory के अंदर। Political Theory क्या करता है, ये बताता है कि स्टेट को कितनी पावर्स मिलनी चाहिए और एक इंडिविजुअल पर्सन को कौन-कौन सी अधिकार और लिबर्टी मिलना चाहिए। तो ये बताता है जिससे कि अगर हम ज्यादा पावर स्टेट को दे देंगे तो स्टेट डिक्टेटर बन जाएगा, वो तानाशाही करेगा और इससे लोगों की लिबर्टी खतरे में आ जाएगी। और अगर लोगों को आज़ादी भी ज़्यादा दे दी जाए, जो मन चाहे वो वो करेगा और इससे आसपास के जो लोग होंगे उनकी लिबर्टी खतरे में आ जाएगी। इसीलिए स्टेट को कितनी पावर दी जाए जिससे कि इनकी लिबर्टी खतरे में ना आए और लोगों को कितनी लिबर्टी दिया जाए जिससे कि और की लिबर्टी खतरे में ना आ जाए। हम इन सभी टॉपिक की बात करते हैं Political Theory के अंदर। तो राजनीतिक सिद्धांत क्या है, ये जो आपका चैप्टर है यही सेम चैप्टर क्वेश्चन में उठकर आएगा आपके एग्जाम के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है। आप यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए what is political theory by Manish Verma, पूरी Video आ जाएगी, उनको देख लीजिए एक बार आप। बाकी इस Video में आपको बताऊंगा मैं आगे इसका ब्रीफ में आंसर क्या है। जो सेकंड यूनिट है वो पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट के ऊपर है। पॉलिटिकल कुछ कॉन्सेप्ट है, अवधारणाएं हैं जिसको हिंदी में कहा जाता है, और ये कॉन्सेप्ट है स्वतंत्रता। आखिर इसका मतलब क्या होता है, इसका ओरिजिन कैसे हुआ, क्या बिना लिबर्टी के हम रह नहीं सकते। इसके बाद और भी कॉन्सेप्ट है जैसे समानता यानी इक्वलिटी, जस्टिस न्याय, अधिकार यानी कि राइट्स। इन चारों कॉन्सेप्ट को पढ़ना होगा तभी हम Political Theory को अच्छे से समझ सकते हैं, क्योंकि इन टॉपिक्स पे अलग-अलग पॉलिटिकल थिंकर्स के द्वारा जो थॉट्स यानी कि जो विचार दिए गए हैं उन्होंने क्या कहा है, इन सबको मिलाकर बनता है Political Theory. और इसमें जो कॉन्सेप्ट आते हैं वो ये चारों कॉन्सेप्ट हैं। अब इनका क्या मीनिंग है ये हम सेकंड चैप्टर में देखेंगे। जैसे लिबर्टी पे आ जाएगा कि पॉजिटिव और नेगेटिव यानी कि नकारात्मक या सकारात्मक स्वतंत्रता के बीच अंतर बताओ, या जीएस मिल के व्यूज पूछ ले जाएंगे आपसे। जीएस मिल एक ऐसा थिंकर हुआ जिसने अपनी बुक ऑन लिबर्टी के अंदर लिबर्टी के ऊपर अपने थॉट्स दिए, विचार दिए। एग्जाम में ये पूछा जा सकता है आपसे। बर्लिन ने भी अपने विचार दिए लिबर्टी में। एंड समानता, समानता में जटिल समानता, कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी हो गया, माइकल वोल्जर के द्वारा अपने थॉट्स दिए गए इक्वालिटी के ऊपर, ये इंपॉर्टेंट है। एंड जस्टिस में न्याय में आता है जॉन रॉल्स के विचार और रॉबर्ट नोजिक के विचार, इनमें क्या डिफरेंस है, इन्होंने क्या कहा है, ये सब कुछ मैं आपको आगे बताने वाला भी हूँ। प्लस मैंने ऑलरेडी बताया हुआ भी है, अगर आप यूट्यूब पर सर्च करोगे जस्टिस बाय Manish Verma सब कुछ निकल कर आ जाएगा, उन वीडियोस को देख भी लेना आप। एंड है राइट्स, अधिकार के अलग अलग पीढ़ियां हैं, जनरेशन है, यानी कि अलग अलग टाइम पे जिन राइट्स की डिमांड की गई है उसी को हमने अलग अलग जनरेशन में डिवाइड कर दिया है और इसको टोटल हम तीन जनरेशन में डिवाइड करते हैं, फर्स्ट जनरेशन, सेकंड और थर्ड, और इन तीनों में अलग अलग टाइम पे अलग अलग राइट्स की डिमांड की गई है। अब ये कौन से राइट्स है ये हम पढ़ेंगे राइट्स वाले क्वेश्चन में। एंड जो थर्ड यूनिट है वो है राजनीतिक सिद्धांत में कुछ डिबेट के इशू हैं, जैसे पहला है सुरक्षात्मक भेदभाव और निष्पक्षता के सिद्धांत, protective discrimination and principles of fairness. इसमें क्या होता है, प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन का मतलब यानी कि प्रोटेक्शन के लिए किया गया डिस्क्रिमिनेशन, जिसको हम आज अपने भारत के अंदर रिजर्वेशन कहते हैं, अमेरिका के अंदर अफर्मेटिव एक्शन कहते हैं, जिसमें जो बैकवर्ड क्लास के लोग हैं हम उनको रिजर्वेशन देते हैं। लेकिन क्या ये सही है? क्या जो फेयरनेस का सिद्धांत है क्या ये उसका उल्लंघन करता है, वायलेंस करता है? अब ये सही है या गलत है या नहीं है, ये तो डिबेट का इशू है, तो अपने आप को इसमें विचार भी बताना है और अलग अलग जो थिंकर्स के द्वारा जो कहा गया है ये सब कुछ बताना होगा। एंड इसके बाद जो खा पॉइंट है वो है सार्वजनिक बनाम निजी, यानी कि नारीवाद के ऊपर एक क्वेश्चन आता है कि निजी ही राजनीति है, यानी कि प्राइवेट, एक घर के अंदर महिला के ऊपर राजनीति किया जाता है। महिला इन सब की शिकार अपने घर से ही होती है, फैमिली वाले अलग अलग रिलेटिव्स उनको किस तरीके से प्रताड़ित करते हैं, टॉर्चर करना, ये सब कुछ फेमिनिज्म के अंदर पढ़ेंगे हम। एंड इसके बाद एक कॉन्सेप्ट है सेंसरशिप। क्या सेंसरशिप सही है? सेंसरशिप का मतलब क्या होता है? जितने भी मीडिया के सोर्सेज हैं जहां से सूचनाएं लोगों तक पहुंचती है, इन सब के ऊपर सरकार अपना जब कंट्रोल कायम कर ले, सरकार जो चाहे वही आगे तक पहुंचे, तो क्या ये सही है या गलत है? क्या कुछ ऐसे मामले हैं जहां पे सेंसरशिप होना जरूरी है? इन सब के ऊपर डिबेट करेंगे हम इस वाले यूनिट के अंदर। तो जो भी आपको मैंने बताया ये सारे वो यूनिट्स हैं जो कि थ्योरेटिकल हैं। इन यूनिट्स के अंदर आपको एक चीज का ध्यान रखना होगा। सबसे पहले आपको टॉपिक का इंट्रोडक्शन देना है, इसके बाद आपको टू द पॉइंट्स में आपको आंसर एक्सप्लेन करना है, जैसे फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, आपको इस तरीके से आंसर एक्सप्लेन करना है। इसके बाद जो पूछा गया है उसको आपको फ्लो चार्ट में बताना है ताकि ज़्यादा पेज ना भरना पड़े और आंसर को आप सिंपल आसानी में दे दो। एंड इसके बाद अगर पूछा गया उसमें इवैल्यूएशन दीजिए, क्रिटिसाइज कीजिए, तो आपको टॉपिक का क्रिटिसाइज भी करना होगा और एंड में आपको उसका कंक्लूजन देना है। ये चीज़ देना बहुत जरूरी होगा, ध्यान रखना। लेकिन इन सभी चीज़ों में एक चीज़ स्टूडेंट्स मिस कर देते हैं, ये एवरी ईयर ऐसा होता है, फिर जाके बोलते हैं सर नंबर आई नहीं, मार्क्स ही नहीं आए। कब मार्क्स आएगा? जब आप टॉपिक का इंट्रोडक्शन लिख दोगे, इसके बाद आपको थिंकर्स के व्यूज लिखना होगा। जैसे पॉलिटिक्स के ऊपर अलग अलग थिंकर्स ने अपने विचार दिए, जैसे राजनीति क्या है, महात्मा गांधी जी ने कहा है, एंड गार्डनर ने कहा है, गेटल ने कहा है, J S Mill, James Mill, Herbert Spencer, Rousseau, जिनके भी जो भी विचार आपको मिलते हैं सबको डालो। इनमें से कम से कम आपको दो से तीन थिंकर्स के विचार एज इट इज याद करना होगा, क्योंकि इसको आप चेंज नहीं कर सकते। इसलिए नोट्स के अंदर और जब भी आपको मैं पढ़ाऊंगा मैं थिंकर्स के विचार आपको जरूर बताऊंगा। और थिंकर्स के द्वारा जो बुक्स लिखी गई है उन बुक्स का रेफरेंस लेकर, ये बुक्स कब आई है इसका रेफरेंस लेकर आपको बताना है कि इस बुक के अंदर इस फलाने थिंकर ने अपने ये विचार दिए समानता पे, स्वतंत्रता पे। अगर आप रेफरेंस लेके फिर आप अपना आंसर लिखना शुरू करते हो, एंड में क्रिटिसिज्म या इवैल्यूएशन देते हो, यानी मूल्यांकन या आलोचना जो क्वेश्चन पूछा गया है अगर नहीं पूछा गया फिर भी आपको देना है, इससे आपका आंसर बहुत इंप्रेसिव बनता है। और एंड में आपको देना है कंक्लूजन, देन आपका आंसर होता है कंप्लीट और टॉप पे खड़े के लिए कोई नहीं साथ में बहुत अच्छे आपके मार्क्स आएंगे। तो ये हमारा पूरा कॉन्सेप्ट। अब एक बार मैं आपको वो पूरे क्वेश्चन बता देता हूँ जो अभी लेटेस्ट आया है, बाकी इन सबको मैंने ऑलरेडी अपनी वीडियो में समझाया हुआ है, इसलिए रिक्वेस्ट करूंगा आपको मैं जितनी भी मेरी वीडियोस अपलोडेड है उनको जरूर एक बार ओवर थ्रू कर लेना, हल्के में उनको देख लेना ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। अब हम समझते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन।
हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, राजनीतिक शब्द से आप क्या समझते हैं? राजनीतिक सिद्धांत के अलग अलग जो प्रकार है वो कौन कौन से हैं वो बताइए। यानी कि what do you understand by the term political, यानी कि पॉलिटिक्स या what is politics कह सकते हो आप, and write various types of political theory, यानी कि Political Theory कितने टाइप्स के होता है। तो सबसे पहले आपको बताना है पॉलिटिक्स का मतलब क्या है। देखो पॉलिटिक्स का सिर्फ एक मीनिंग नहीं है, इसके अनेक मीनिंग है। प्राचीन ग्रीक से लेकर आज मॉडर्न टाइम के अंदर अलग अलग लोगों के द्वारा, अलग अलग पॉलिटिकल थिंकर्स के द्वारा इसकी डेफिनेशन दी गई है। अगर मैं आपको बताऊं सीधा सिंपल सा मतलब, तो राजनीति दो वर्ड से मिला है, राज प्लस नीति, यानी कि इसका मतलब हुआ राज्य के द्वारा जो भी नीति बनाई जाती है, एक स्टेट के द्वारा स्टेट को चलाने के लिए जो पॉलिसी बनाई जाती है, इसी को हम राजनीति कहते हैं। लेकिन स्टेट पॉलिसी क्यों बनाती है, कब बनाती है? जब कोई प्रॉब्लम हो रहा होता है, यानी कह सकते हो आपकी प्रॉब्लम की सॉल्यूशन के लिए। तो आप यूं कह लो कि प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, यानी कि किसी भी समस्या के समाधान के लिए राज्य के द्वारा बनाई गई नीति को राजनीति के नाम से हम जानते हैं। अब इसको लेकर अलग-अलग थिंकर्स के द्वारा डेफिनेशन भी दी गई है, लेकिन इससे पहले आपको मैं एक ब्रीफ में इंट्रोडक्शन दे देता हूं इस टॉपिक का। मैंने ऑलरेडी इसकी वीडियो बना रखी है, अगर आपने नहीं देखी उसको जरूर देख लेना। देखो जो पॉलिटिक्स वर्ड है ये ग्रीक के पोलिस वर्ड से बना है, इसका मतलब होता है ग्रीस में रहने वाले सभी लोगों के द्वारा जो भी एक्टिविटीज की जाती है उसको पॉलिटिक्स कहा जाता है, और ये कहा गया है एरिस्टोटल के द्वारा। तो एरिस्टोटल को ही पॉलिटिकल साइंस का फादर कहा जाता है। जैसे कि स्टेट जो एक्टिविटीज करता है, स्टेट के एक्टिविटीज सरकार करती है, क्योंकि स्टेट तो इनविजिबल है, स्टेट के नाम पे तो सरकार कर रही होती है, और इसके लिए कई सारे असंख्य सरकारी कर्मचारी होते हैं, इंस्टीट्यूशंस होते हैं। तो इन सब के द्वारा मिलकर प्रॉब्लम की सॉल्यूशन के लिए, यानी कि कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के लिए जो भी पॉलिसीज बनाई जाती है, इसी को हम पॉलिटिक्स कहते हैं। अब दुनिया का ऐसा कोई देश नहीं है जहाँ पे वायलेंस ना होता हो, जहाँ पे प्रॉब्लम्स ना हो, और जहाँ भी प्रॉब्लम्स है उसका सॉल्यूशन पॉलिटिक्स से ही निकाला जा सकता है, क्योंकि पॉलिटिक्स के अंदर बातचीत होती है, बातचीत के माध्यम से हम प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, ना कि खून खराबे से या युद्ध कर कर। इसलिए ये आपको ध्यान रखना है। तो पॉलिटिक्स की जो डेफिनेशन है ये अलग अलग लोगों के द्वारा दी गई है। जैसे कहा जाता है कि पॉलिटिक्स शासन की एक कला है, आर्ट ऑफ गवर्नेंस है, ये कहा गया डेविड ईस्टन के द्वारा। तो डेविड ईस्टन ने क्या कहा कि जो पॉलिटिक्स है ये एक शासन करने का कला है, क्योंकि पॉलिटिक्स में क्या किया जाता है, इन्होंने बताया authoritative allocation of values in society, यानी कि सोसाइटी के अंदर जितने भी संसाधन हैं इनको बांटने की एक कला जो है वो पॉलिटिक्स है, यानी कि सोसाइटी में जो सीमित संसाधन है उनका बंटवारा करना ही राजनीति कहलाता है। अब ये डेविड ईस्टन कह रहा है, तो यहाँ पे ये जो वर्ड यूज किया है डेविड ईस्टन, इसका मतलब क्या है? देखो सबसे पहले बताता हूँ आपको वैल्यूज। वैल्यूज का मतलब क्या हुआ? रिसोर्सेज, that mean संसाधन। संसाधन का मतलब चाहे पैसा, धन, दौलत या सरकार जो राशन बांटती है, वो सब कुछ जो रिसोर्सेज एक लोगों को चाहिए, तो हो गया वैल्यूज। इसके बाद है यहाँ पे एलोकेशन का मतलब होता है बंटवारा, यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन करना। और ये डिस्ट्रीब्यूशन कौन करेगा? एक अथॉरिटी, जिसको हम स्टेट कहेंगे, जिसके पास फोर्स पावर है, पुलिस का डंडा है भाई, जो सरकार कहेगी वो मानना पड़ता है, क्योंकि सरकार को जनता ने बनाया है, जनता ने अपनी सहमति दी है। तो इस तरीके से कहा जा सकता है कि सरकार के द्वारा या स्टेट के द्वारा जो रिसोर्सेज है, और ये हम सबको पता है कि जो रिसोर्सेज है ये लिमिटेड है, ये अनलिमिटेड नहीं है, तो लिमिटेड रिसोर्सेज को डिस्ट्रीब्यूट करना ही राजनीति कहलाता है, ये कहा डेविड ईस्टन ने। एंड इसके बाद आता है लोक क्रियाओं का संचालन करना, यानी कि दो तरह के काम होते हैं, होता है प्राइवेट काम, एक होता है पब्लिक वर्क। तो जो प्राइवेट काम होता है एक इंसान का, उसमें कोई इंटरफेयर मत करो, लेकिन जो पब्लिक वर्क है, मान लो मेरे काम से किसी और को प्रॉब्लम हो रही है, तो इस काम में स्टेट इंटरफेयर करेगी। यह बात कहा अन्ना हारेंट ने और प्लेटो ने भी ये बात कही। तो इस तरीके से जो यहाँ पे मेन जो कॉन्सेप्ट निकल कर आया पॉलिटिक्स का, ये यहाँ पे बर्नार्ड ग्रिग के द्वारा भी कहा गया। इन्होंने क्या कहा कि पॉलिटिक्स का सीधा मतलब है जहां पे भी संघर्ष है, कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, विवाद हो रही है, लड़ाई झगड़ा हो रहा है, तो उसमें सहयोग कर कर एग्रीमेंट करवाना, उनको कॉम्प्रोमाइज करना, यानी कि समस्याओं का समाधान करना ही राजनीति कहलाता है। अगर जहां पे समस्या है और वो समस्या वॉर का रूप ले ले तो वहां पे पॉलिटिक्स नहीं हो सकती। पॉलिटिक्स का मतलब वो नहीं है जो आज हम नेताओं को करते हुए देखते हैं, धरना, हड़ताल, प्रदर्शन, मसल्स पावर, मनी पावर, खून, हत्या एंड पावर्स के लिए किसी को ही मार देना। पॉलिटिक्स ये नहीं है। हाँ, पॉलिटिक्स ये जरूर है कि शक्ति के लिए संघर्ष, स्ट्रगल फॉर पावर, हमें अपने पावर्स को बढ़ाना है। सभी लोग चाहते हैं अपनी पावर्स को बढ़ाना, अपने स्टेटस को बढ़ाना, पोस्ट चाहते हैं वो, लेकिन पॉलिटिक्स वहीं पे काम आता है जहां पे कॉन्फ्लिक्ट हो रहा हो, ताकि कॉन्फ्लिक्ट को ठीक करके हम सहयोग यानी कॉपरेशन का हाथ बढ़ाएं और फाइनली एग्रीमेंट करवाएं यानी कॉम्प्रोमाइज करवाएं। इसलिए कहा जा सकता है कि जो पॉलिटिक्स है इसके अंदर मेन जो स्ट्रक्चर, इसका सेंटर पॉइंट जो है वो पावर है, यानी शक्ति के लिए संघर्ष। चाहे दुनिया में जितने भी स्टेट, जितने भी देश है, वो सब शक्ति के लिए संघर्ष कर रहे हैं। आप इतिहास उठा के देख लीजिए, क्योंकि 1914 और 1918 के बीच में जो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हुआ था वो भी अपने पावर को बढ़ाने के लिए ही हुआ। 1939 से 1945 तक जो वर्ल्ड वॉर सेकंड हुआ वो भी अपने पावर को बढ़ाने के लिए ही हुआ। कौन सबसे दुनिया में शक्तिशाली है ये दिखाने के लिए। अमेरिका ने दिखाया भी भाई, उसने एटम बम जब जापान पे उसने गिराया तो। इसके बाद 1945 से लेकर जब 1991 तक कोल्ड वॉर चला तो ये भी क्या था, एक स्ट्रगल फॉर पावर ही था। जब यूएसएसआर और यूएसए स्ट्रगल फॉर पावर कर रहे थे, एक दूसरे से आगे निकलने की जब होड़ लगा रहे थे। तो इन सबसे मेरा मकसद एक ही आपको समझाना है कि पॉलिटिक्स का मतलब क्या होता है, स्ट्रगल फॉर पावर। अब इसको लेकर अलग अलग डेफिनेशन दी गई है। जैसे गार्डनर ने क्या कहा है कि राजनीति शास्त्र राज्य से ही आराम होता है और राज्य पे ही खत्म हो जाता है, यानी कि पॉलिटिक्स के अंदर या राजनीति के अंदर राज्य के बारे में बात की जाती है, स्टेट कैसे वर्क करता है, स्टेट की क्या क्या पॉलिसीज होती है, स्टेट के क्या ऑर्गन्स है, स्टेट के कौन कौन से इंस्टीट्यूशन है, स्टेट किनको मिलाकर बना हुआ है, इन सब की बात की जाती है। और ये आपको पता होना चाहिए कि स्टेट किनको मिलाकर बनता है, स्टेट बनता है लैंड, पीपल यानी कि लोग, गवर्नमेंट यानी कि सरकार, फोर्थ है सॉवरेनिटी यानी कि संप्रभुता। संप्रभुता का मतलब होता है एक सरकार की शक्ति, एक इंटरनल और एक्सटर्नल रूप से वो बिल्कुल आजाद हो, वो किसी के दबाव में ना हो। तो इन चारों को मिलाकर बनता है एक स्टेट। एंड इसके बाद है गैटल। गैटल क्या कहता है कि स्टेट का जो पास्ट है, स्टेट का जो प्रेजेंट है और स्टेट का जो फ्यूचर है, अतीत, वर्तमान और भविष्य, इसका अध्ययन करना राजनीति कहलाता है। यानी कि राजनीति के अंदर हम राज्य और राज्य की सरकारों की बात करते हैं, ये कह रहा है गैटल। एंड इसके बाद अन्ना हरंट के बारे में अभी आपको मैंने बताया ही, अन्ना हरंट ने क्या कहा है यहाँ पे, तो जहाँ पे भी समस्या है उस समस्या का समाधान हिंसा के द्वारा ना हो, वॉयलेंस के द्वारा ना हो, उस समस्या का समाधान बातचीत के द्वारा समझा बुझाकर जब किया जाता है तो इसी को हम पॉलिटिक्स कहते हैं। और ये बात अन्ना हरेंट एक लेडी है, इन्होंने अपनी बुक द ह्यूमन कंडीशन, मानवीय दशा का विवेचन 1959 में किया है। थिंकर के नेम एंड और ये बुक कब आई है, इस बुक का सन भी बताना आपको, ईयर भी बताना है, तभी आपको मार्क्स अच्छे मिलेंगे। एंड डेविडसन यहाँ पे क्या कहते हैं कि जो राजनीति का संबंध है वो मूल्यों, मूल्यों मतलब रिसोर्सेज के अधिकार के आधिकारिक आवंटन, आधिकारिक मतलब स्टेट जिनके पास अधिकार है डिस्ट्रीब्यूट करने का, तो मूल्यों का जो आधिकारिक आवंटन करता है, लिमिटेड रिसोर्सेज को डिस्ट्रीब्यूट करता है और जो भी समस्या आ रही है, जो भी कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं उनको सॉल्व करता है, यही राजनीति कहलाता है। तो ये हमारा पॉलिटिक्स था। लेकिन यहाँ पे राजनीतिक सिद्धांत का मतलब क्या होता है ये भी आपको समझ में आना चाहिए। देखो सिद्धांत दो वर्ड से मिलाकर बना हुआ है, जो पहला वर्ड है वो है थ्योरिया और जो दूसरा वर्ड है वो है थ्योरमा। थ्योरिया का मतलब होता है जो भी घटना हमारे आसपास घट रही है, मान लो अनटचेबिलिटी का कोई शिकार हो रहा हो या आपके साथ इक्वल ट्रीटमेंट ना किया जा रहा हो, जो भी घटना आपके आसपास घट रही है, जिसको सताया जा रहा हो, किसी के लिबर्टी के अधिकार का हनन हो रहा हो, मान लो आपको कोई काम करने से रोका जा रहा हो, जो भी घटना घट रही है उनको समझना, यही है थ्योरिया। एंड इसके बाद जो घटना घटी है उसका परिणाम क्या निकला। मान लो आप एक लड़की हो और आपको किसी मंदिर में जाने से रोका जा रहा है या आपको कोई ऐसा काम करने से रोका जा रहा है जो आपको एज एन ह्यूमन बीइंग आप कर सकते हो, तो इस कंडीशन में इसका निष्कर्ष क्या निकल कर आया, आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। थ्योरिया क्या कहता है, ये घटना के बारे में बताता है और थ्योरिया क्या करता है, ये उसका कंक्लूजन बताता है। देन इन दोनों को मिलाकर बनता है हमारा थ्योरी यानी कि सिद्धांत। एंड सिद्धांत क्या करता है, इन घटनाओं पर बातचीत करता है और जब तक कोई सोल्यूशन ना निकल जाए ये डिबेट चलती रहती है, चलती रहती है और फाइनल जब लगता है कि हाँ एक थ्योरी निकल कर आ गई है जिसपे सभी लोग सहमत हैं, यानी मेजोरिटी लोग सहमत हैं इस पे, तब जाके वो सिद्धांत बनता है। तो सिद्धांत कैसे बनता है, सिद्धांत अलग अलग लोगों के द्वारा जो अपने थॉट्स दिए जाते हैं, इन्हीं विचारों को मिलाकर एक पूरा थ्योरी बनता है। जैसे शासन करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, इसको पता करने के लिए सिर्फ अरिस्टोटल ने अपने टाइम पे 158 कॉन्स्टिट्यूशन का स्टडी कर लिया और ये लंबा प्रोसीजर है, आज तक चलता जा रहा है। बट जब अब्राहम लिंकन ने ये कहा कि government of the people by the people for the people, यानी कि जो डेमोक्रेसी है वो जनता के लिए और जनता के द्वारा शासन है, दुनिया ने इसको सही माना। हाँ भाई ये तो बहुत अच्छी डेफिनेशन है, सबने इसको अपना लिया। बट ऐसा तो नहीं है कि डेमोक्रेसी सबसे अच्छा शासन है, डेमोक्रेसी उन सब में सबसे अच्छा शासन है जो अभी एग्जिस्ट करता है। डेमोक्रेसी के भी अपने कुछ कमियां हैं और इसके अपनी कुछ अच्छाइयां हैं, लेकिन कोई भी थ्योरी परफेक्ट नहीं होती, इसलिए थ्योरी के अंदर जांच पड़ताल चलते रहती है। इसका एक नारा है never say the end, that means जो रिसर्च वर्क है ये चलता रहेगा, समाप्त शब्द का नाम मत लो, ये आपको बताना है। अब डेफिनेशन भी बताई गई है, जैसे जॉर्ज कैटलिन कहते हैं यहाँ पे कि राजनीतिक सिद्धांत के अंदर जो राजनीतिक थिंकर है, जो राजनीतिक विचारक है, उसका संपूर्ण विचार इसके अंदर शामिल होता है। यहाँ पे जॉर्ज सेवाइन क्या कहते हैं, जॉर्ज सेवाइन यहाँ पे कहते हैं कि इसके अंदर राजनीतिक समस्याओं यानी कि राज्य में रहने वाले लोगों की जो समस्याएं हैं उस समस्याओं की छानबीन कर कर एक ऐसा सिद्धांत प्रस्तुत किया जाता है, एक ऐसा थ्योरी दिया जाता है जो प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। अब इसके टाइप्स हैं, देखो टाइप्स के अंदर इसके ओरिजिन के पॉइंट आते हैं। जैसे आपको मैं बताता हूँ, सबसे पहला है क्लासिकल यानी कि प्राचीन, एंड इसके बाद है मिडिएवल पॉलिटिक्स, एंड थर्ड में है मॉडर्न पॉलिटिक्स, एंड फोर्थ में है कंटेम्प्रेरी पॉलिटिक्स। तो इसके चार टाइप्स ये माने जाते हैं जो कि ओरिजिन के हैं, यानी कैसे कैसे इसका राइज हुआ है। जैसे क्लासिकल में क्या था, अरिस्टोटल प्लेटो ने सिर्फ स्टेट पे ही जोर दिया, एंड मिडिएवल में आके सिर्फ किंग की बात की गई, यानी कि राजा के पास एब्सोल्यूट पावर आ गया, और मॉडर्न के अंदर राजा की पावर कम होते चले गई और डेमोक्रेसी आ गया। और कंटेम्प्रेरी के अंदर क्या हुआ, अब जाके Political Theory का जो दायरा है ये बहुत ज्यादा बढ़ गया, क्योंकि पॉलिटिकल एक्टिविटीज को लेकर लोग अवेयर होने लगे। लेकिन ये तो ओरिजिन के टाइप्स हैं, लेकिन राजनीतिक सिद्धांत के यहाँ पे दो टाइप्स बताए जाते हैं। सबसे पहला है मानकीय। मानकीय का मतलब क्या होता है, नॉर्मेटिव, यानी कि सोसाइटी में जो भी एक्टिविटीज किया जा रहा है उसको लेकर एक कल्पना कर लेना कि भाई ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए। तो जहाँ पे चाहिए वर्ड यूज किया जाता है तो ऐसे थ्योरी को कहा जाता है नॉर्मेटिव। इसमें क्या होता है कि मान लो हमने एक राजा की कल्पना कर ली कि भाई राजा ना एक स्टेट के लिए ऐसा नहीं ऐसा राजा होना चाहिए, वो इतना एजुकेटेड होना चाहिए, उसके पास कोई फैमिली नहीं होनी चाहिए, ना ही वो अपने खुद के घर में रहता हो, भाई वो तो प्रजा के लिए है ना। तो एक ऐसा इमेजिनेशन कर लेना। तो जो चाहिए की बात करता है, जो आज के इस प्रेजेंट सिस्टम से खुश ना होकर जो ये कहता है कि ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए, तो ये थ्योरी होती है नॉर्मेटिव। नॉर्मेटिव यानी कि मानकीय, जो मान लेता है बट वो एग्जिस्ट नहीं करता, वो मान लेता है बस। प्लेटो ने भी माना है कि ऐसा राजा नहीं ऐसा राजा होना चाहिए, अरिस्टोटल ने भी माना। तो क्लासिकल टाइम पे जो लोग हुआ करते थे वो फिलोसफर हुआ करते थे, जो अपने उस टाइम के सिस्टम से नाखुश थे, वो खुश नहीं थे। तो मानकीय जो सिस्टम ये नैतिकता की बात करता है, ये मोरलिटी की बात करता है, जो मोरल रूप से सही है वही काम किया जाए, जो गलत है वो काम करना ही नहीं चाहिए। और ये तर्क यानी कि ये लॉजिक की बात करता ही नहीं, ये कल्पनाओं की बात करता है। इसलिए इस सिद्धांत का अपोज करके यानी कि क्रिटिसाइज करके नया सिद्धांत आया, वो है अनुभविक सिद्धांत यानी कि एम्पिरिकल थ्योरी। और ये आया 1945, आप कह सकते हो कि वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद के टाइम में। इसमें क्या हुआ, ये कहता है कि कल्पनाओं की बात मत करो भाई, जो रियल है उसको देखो। अगर किसी को अधिकार मिल रहा है तो कैसे मिल रहा है, क्या कोई दिक्कत तो नहीं है, यानी कि क्या होना चाहिए इस पे जोर मत दो, क्या हो रहा है इसकी बात करो। यानी कि ये बात करता है प्रैक्टिकल चीजों की। अब इसके सपोर्टर भी हैं कई लोग, जैसे कि मैक्स वेबर हो गया, ग्राहम वेल्स हो गया एंड वेंटली हो गया, इससे कुछ सपोर्टर्स भी हैं। तो इसमें जांच पड़ताल की जाती है, ये समस्याओं का समाधान करने के बारे में बताता है, ये भविष्यवाणी भी करता है और क्या हो रहा है ये इसकी बात भी करता है, यानी सिस्टमेटिक वे में बताता है ये। तो इस सब चीज को शामिल करता है। बट नॉर्मेटिव क्या था, ये बोलता है बस क्या होना चाहिए इसकी बात करो, that's why इसकी आलोचना की जाती है। क्लियर है? तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था। इस सब्जेक्ट का ऐसा एक भी टॉपिक नहीं है जो मैंने आपको समझाया हुआ नहीं है पहले। वो अब वो बात अलग है कि आपने देखा ना हो, इसलिए मैं Link दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उन वीडियोस को जरूर देख लेना। तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य किन शर्तों पर व्यक्ति की स्वतंत्रता के क्षेत्र में हस्तक्षेप कर सकता है, उचित उदाहरण दीजिए। आपको बताना कि what are the conditions On which the state can intervene in the domain of individuals freedom, explain with proper examples. आपको इसमें यह बताना है कि राज्य किन कारणों से एक व्यक्ति की लिबर्टी में इंटरफेयर कर सकता है। आखिर आप खुद सोचो कि राज्य कब ऐसा लगाएगा। सबसे पहले हम समझते हैं लिबर्टी का मतलब क्या होता है, ताकि आप इंट्रोडक्शन में ये चीज लिख सको। लिवर एक लैटिन वर्ड है, इसी से बना है लिबर्टी। और लिबर्टी का सीधा मतलब होता है बंधनों का अभाव, जहाँ पे आपके ऊपर कोई रेस्ट्रिक्शन ना हो, कोई रोक टोक ना हो, बोलने से, कोई काम करने से आपको पूरी आजादी होनी चाहिए। इसके डेफिनेशन भी दी गई है अलग अलग थिंकर्स के द्वारा। जैसे सीले यहाँ पे क्या कहते हैं कि स्वतंत्रता अति शासन का विलोम है, यानी कि स्वतंत्रता क्या है, एक ऐसी लिबर्टी जहाँ पे लोगों को वो सभी काम करने का अधिकार हो जो वो काम करना चाहता है। मैकिन क्या कहते हैं यहाँ पे, स्वतंत्रता सभी प्रतिबंधों का अभाव नहीं है, बल्कि अतार्किक प्रतिबंध, यानी कि स्वतंत्रता में सभी तरह के रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाए जाते, बस वो करने से रोका जाता है जिसकी वजह से किसी और को खतरा हो सकता है। अब मान लो कि मैं कोई ऐसा काम कर रहा हूँ जिससे मेरे आस पड़ोस वाले बहुत परेशान हो रहे हैं, उनकी लिबर्टी खतरे में आ रही है, तो मैं अपने लिबर्टी के चक्कर में उनकी लिबर्टी खतरे में नहीं डाल सकता। ये कहता है मैकिन। एंड इसके बाद जे एस मिल, ये क्या कहता है कि स्वतंत्रता प्रतिबंधों का अभाव है, जहाँ पे कोई रेस्ट्रिक्शन ना हो। प्रतिबंध के रूप में हर प्रतिबंध दोष है, यानी कि रेस्ट्रिक्शन चाहे जो भी हो, सबके सब खराबी होते हैं। लोगों को नियंत्रण करने से बेहतर उन्हें अपनी इच्छा पर छोड़ देना चाहिए, यानी कि स्टेट कोई ऐसा कानून ना बनाए जिससे कि लोगों का जो लिबर्टी है वो खतरे में आ जाए। लोगों को अपनी इच्छा पे छोड़ दो, उसके जो मन में आएगा वो वो काम करेगा। बट आगे हम पढ़ेंगे जे एस मिल के बारे में, इसने और भी कुछ कहा है। एंड इसके बाद लियो स्ट्राउस, इसने क्या कहा कि मानव जाति में ऐसा कोई संबंध नहीं है जिसमें वह दूसरों से संबंधित ना हो, वह पूरी तरह से मुक्त हो। लिबर्टी का व्यापक जो मतलब है वो यही है, स्वतंत्रता प्रतिबंधों की मांग करती है। That mean स्वतंत्रता हमें सब कुछ की मिल जाएगी तो हम किसी का मर्डर कर देंगे तो इस कंडीशन में भाई कानून कहाँ जाएगा। इसलिए लिबर्टी हमें सब कुछ की आजादी नहीं देता। Political Theory के अंदर इसी चीज की डिबेट होती है कि स्टेट को कितनी पावर दिया जाए और एक इंडिविजुअल पर्सन को, एक व्यक्ति को कितनी लिबर्टी दिया जाए। स्टेट को ज्यादा पावर मत दो ताकि वो तानाशाही हो जाए, और किसी व्यक्ति को इतनी लिबर्टी भी मत दो ताकि किसी और इंसान को खतरा हो जाए, ये कहा जाता है। एंड इसके बाद है बर्लिन की स्वतंत्रता की दो अवधारणाएं, यानी कि बर्लिन के द्वारा दो यहाँ पे कॉन्सेप्ट दिए गए हैं। पहला है निगेटिव और दूसरा है पॉजिटिव। निगेटिव लिबर्टी का मतलब क्या होता है, यहाँ पे मिनिमम हस्तक्षेप किया जाता है, यानी कि स्टेट सिर्फ लोगों को हेल्थ के लिए, एजुकेशन के लिए एंड डिफेंस के लिए पॉलिसी बना के उनकी हेल्प करेगा, बाकी स्टेट का और कोई काम नहीं है लोगों के कामों में इंटरफेयर करने का। तो स्टेट मिनिमम वर्क करेगा और राज्य जो भी कानून बनाएगा वो बहुत लिमिटेड बनाएगा। इस थ्योरी के सपोर्टर जो है Isaiah Berlin, Thomas Hobbes, John Stuart Mill, J S Mill, Herbert Spencer, Adam Smith and John Locke. ये थिंकर्स का नाम आपको पता होना चाहिए। ये सारी जो बात कह रहा है बर्लिन, ये अपनी बुक में कह रहा है, जिस बुक का नाम है टू कंसेप्ट्स ऑफ लिबर्टी, जो कि 1969 में आई थी। एंड इसके बाद है पॉजिटिव लिबर्टी। पॉजिटिव लिबर्टी का मतलब क्या होता है, आपको पूरी आजादी है, आप कुछ भी कर सकते हो, लेकिन आपको वो आजादी नहीं है कि आपकी वजह से दूसरों को नुकसान हो। इसलिए यहाँ पे स्टेट आएगा और आपके लिए कानून बनाएगा तो वो काम करने से रोकेगा जिससे कि दूसरों को खतरा ना हो जाए। लेकिन नेगेटिव लिबर्टी में क्या आता है, आप सब कुछ कर सकते हो, स्टेट मिनिमम वर्क कर रहा है, स्टेट आपको रोक टोक करेगा ही नहीं, जो आपके मन में वो आप काम कीजिए। और ये है निगेटिव लिबर्टी, इसे इसको निगेटिव कहा जाता है। पॉजिटिव में क्या है, आप काम तो कर सकते हो, लेकिन अगर आपके काम से किसी और को तकलीफ होती है तो स्टेट आएगा और आपको वो काम करने से रोक देगा। इसको कहा जाता है पॉजिटिव लिबर्टी। यहाँ पे पॉजिटिव रेस्ट्रिक्शन आप पे लगा सकता है स्टेट। इसके जो सपोर्टर है वो है T H Green, Laski, Hobhouse and MacIver. ये आपको नाम पता होना चाहिए। इसके अंदर जे एस मिल का भी नाम जोड़ दिया जाता है, उसको नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों लिबर्टी में डाल दिया जाता है। तो ये हमारे एक कॉन्सेप्ट है जो कि हमने इंट्रोडक्शन में देखा एंड ये सारे हमारे थिंकर्स रहे हैं। इसके दो प्रकार हुए जो कि बर्लिन के द्वारा दिया गया। इसके बाद हम देखते हैं कि किन किन सेक्टर के अंदर स्टेट के द्वारा इंटरफेयर किया जा सकता है, यानी कि लोगों की लिबर्टी को रोका जा सकता है उस फील्ड के अंदर। सबसे पहले हम बात करते हैं जे एस मिल के द्वारा विचार दिया गया ऑन लिबर्टी के अंदर। इसकी बुक है ऑन लिबर्टी। इसमें इसने दो बात बताई। सबसे पहला सेल्फ रिगार्ड, दूसरा अदर रिगार्ड। सेल्फ रिगार्ड का मतलब क्या है, कोई व्यक्ति कोई ऐसा काम कर रहा है जिसका संबंध खुद से है तो उसको वो काम करने दो। मान लो कि मैं अपना आप को मार रहा हूँ तो स्टेट क्यों रोकेगा भाई मुझे, इसका नुकसान तो मुझे खुद हो रहा है। यानी कि ये पहले बोलता है सेल्फ रिगार्डिंग, ऐसा कोई काम जिसका संबंध मेरे से है, मैं किसी और को नुकसान तो पहुंचा नहीं रहा, तो स्टेट को ऐसा काम करने से व्यक्ति को नहीं रोकना चाहिए। एंड दूसरा है अदर रिगार्डिंग, यानी कि दूसरों से संबंधित काम, इन कामों में स्टेट रेस्ट्रिक्शन लगा सकता है। तो स्टेट पहला रिस्ट्रिक्शन कहाँ लगाएगा, जे एस मिल के अकॉर्डिंग अगर आपके काम से किसी और को खतरा हो रहा है, मान लो आप नफरत फैला रहे हो, आप ऐसी भाषण दे रहे हो जो देश की यूनिटी और इंटीग्रिटी के लिए खतरा हो सकता है, आप डिस्क्रिमिनेशन क्रिएट कर रहे हो, तो इस कंडीशन में आपके इस काम से दूसरे लोगों को दिक्कत होगी, दैट्स वाई आपके इस काम के लिए आपको रोका जाएगा। तो जे एस मिल के अकॉर्डिंग आपके जो अदर रिगार्डिंग वाला कंसेप्ट है इसमें आपको रोका जाएगा कि दूसरे को खतरा ना हो। लेकिन आज स्वयं को नुकसान पहुंचाने में भी स्टेट इंटरफेयर करती है। जैसे मान लो कोई अपने आप को फांसी लगा रहा हूँ, अगर फांसी लगाते हुए बच गया भाई तो उसको एक साल की जेल हो जाएगी, ध्यान रखना। भारत के अंदर सुसाइड करना भी एक क्राइम है, सुसाइड आप अपनी मर्जी से नहीं कर सकते, आपको जीने का अधिकार पूरा है और सरकार इसमें आपकी हेल्प करेगी, इसलिए सरकार यहाँ पे भी इंटरफेयर कर सकती है। नेक्स्ट क्या है, सामाजिक और आर्थिक कल्याण। अगर सोशल और इकोनॉमिक वेलफेयर के लिए मान लो सरकार को किसी की जमीन चाहिए भाई, वहाँ पे सरकार कोई इंडस्ट्री लगाना चाहती है जिससे कि लोगों को रोजगार मिले, तो वो जमीन सरकार ले लेगी, चाहे आपका यहाँ पे घर हो, सरकार आपको कंपनसेशन देगी सरकारी रेट के हिसाब से। बट लोग इसका विरोध भी करते हैं। भारत के संविधान के फंडामेंटल राइट्स में से राइट टू प्रॉपर्टी हटाने का यही तो मकसद था, क्योंकि ये फंडामेंटल राइट्स था, लोग सीधे सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाते थे। फंडामेंटल राइट्स के अलावा कोई और राइट्स का आपका वॉयलेंस होता है तो आप सीधे सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते। बट फंडामेंटल राइट्स जो मौलिक अधिकार, छह अधिकार है हमारे पास, समानता, स्वतंत्रता का जो पूरा अधिकार है, इसलिए राइट टू प्रॉपर्टी को फंडामेंटल राइट्स में से हटा दिया गया। अब ऐसा नहीं है कि आपकी कोई संपत्ति छीन ली तो आप कुछ नहीं कर सकते, वो एक कानूनी अधिकार बन गया है। अब आपको पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाना होगा, फिर आपको हाई कोर्ट जाना होगा, फिर आपको सुप्रीम कोर्ट जाना होगा। इसका हटाने का मकसद यही था। तो सरकार सोशल एंड इकोनॉमिक वेलफेयर के लिए जो भी काम कर रही है उसके लिए सरकार रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है, कोई रोक टोक कर सकती है, आपकी जमीन ले सकती है, या सरकार आप पे टैक्स लगा सकती है अगर कर्ज का बोझ बढ़ता है या पैसे की किल्लत आती है देश के अंदर तो, या इमरजेंसी के टाइम पे भी सरकार आप पे रेस्ट्रिक्शन लगा सकती है। कई सारे रेस्ट्रिक्शन होते हैं, जैसे कि अभी देखा हमने जब इंदिरा गांधी जी के द्वारा भारत के अंदर इमरजेंसी लगाया गया था 1975 के अंदर, तो उस टाइम पे भी हमने देखा कि लोगों की लिबर्टी भी खतरे में आ गई थी, कई लोगों को बिना बताए जेल में डाल दिया गया था, बट वो तो मिसयूज किया गया। लेकिन इमरजेंसी के टाइम पे कई ऐसे राइट जो होते हैं वो सरकार आपसे ले लेती है। एंड इसके बाद आदर्श कानून यानी कि आइडियल लॉ, तो कोई ऐसा कानून बनाना हो जो हमारे देश की डिफेंस के लिए जरूरी हो, बट लोगों से तकलीफ हो सकती है, लेकिन वो कानून बनाना जरूरी है अपने देश के आने वाले टाइम के लिए, तो इस टाइम भी सरकार आपके काम के अंदर इंटरफेयर कर सकती है। एंड विशेषाधिकार का अंत, देखो उसके क्या कहता है, अगर समाज के अंदर कुछ लोगों को प्रिविलेज मिला हुआ है और लोगों से उनको ज्यादा दर्जा मिला हुआ है तो ये गलत बात है। तो सरकार इसके प्रिविलेज को खत्म करने के लिए भी सरकार लिबर्टी के अंदर इंटरफेयर कर सकती है। एंड इसके बाद है डेमोक्रेटिक रूल के अंदर। डेमोक्रेटिक रूल में क्या होता है कि कानून से बड़ा कोई होता नहीं है, वोट दे के जो आए हैं शासन चलाएंगे। लेकिन मान लो जनता ने वोट दे के चुन लिया अपने सरकार को और जनता मिसयूज करने लग जाए पावर को, भाई जनता ने चुन तो लिया, अब चुनने टाइम तो लगा था बिल्कुल ठीक नेता है ये, लेकिन चुनने के बाद लग रहा है कि नहीं भाई ये तो बहुत खराब है, हमारे साथ गलत काम कर रहे हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है, सरकार को बनाने वाली जनता है, तो जनता उस सरकार को हटा सकती है। तो यहाँ पे जो लिबर्टी में जो इंटरफेयर करती है अगर कोई गवर्नमेंट वॉलेंस करती है लोगों के, तो लोगों के पास ये पूरा अधिकार है कि वो प्रदर्शन करके, हड़तालें करके, आंदोलन करके सरकार को गिरा सकती है, क्योंकि सरकार अब अत्याचार करने लगी है, क्योंकि लोगों की लिबर्टी में कोई इंटरफेयर नहीं कर सकता। एक थिंकर था जॉन रोल्स, जॉन रोल्स के द्वारा कहा गया कि लोगों के पास नेचुरल राइट्स होते हैं, तीन राइट्स हैं। पहला है right to liberty, right to life और राइट टू प्रॉपर्टी। ये तीन राइट्स ऐसे राइट्स है जो व्यक्ति से कोई छीन नहीं सकता। लिबर्टी हमारे नेचुरल राइट्स है, भाई नेचर ने हमें दिया है लिबर्टी, किसी इंसान ने नहीं दिया, तो जिसने दिया नहीं है उसको लेने का कोई अधिकार नहीं है। And right to life, life भी हमें नेचर ने दिया है, किसी इंसान ने तो दिया नहीं है हमें, जीने का पूरा अधिकार है। प्रॉपर्टी क्या है? ये प्रॉपर्टी धन दौलत नहीं है, ये प्रॉपर्टी आपकी बॉडी, आपकी शरीर है, तो हमारे शरीर को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, ये हमारी मर्जी है, हम जैसे मर्जी वैसे जिए, लिबर्टी में कोई इंटरफेयर नहीं कर सकता। इस क्वेश्चन के अंदर एग्जाम में क्वेश्चन एक घुमा कर दिया जाता है कि नेगेटिव और पॉजिटिव लिबर्टी का मतलब क्या होता है, इसके बारे में बताइए, या जीएस मिल के विचार आ जाते हैं। इन सब के बारे में मैंने वीडियो बनाई हुई है ऑलरेडी, आपको कोई तकलीफ नहीं होगी अगर आप उन सभी वीडियोस को देख लेते हो। अब हम बात करते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन की, जटिल समानता क्या है? बहुल समाजों के लिए जटिल समानता का सुझाव क्यों दिया जाता है? What is complex equality, why is complex equality suggested for plural societies? आपको इसमें दो चीज बताना है, पहले बताना है कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी का मतलब क्या होता है, इसके बाद बताना है बहुल समाज। बहुल मतलब एक ऐसी सोसाइटी जहां पे एक नहीं अनेक तरह के लोग रहते हैं, अलग अलग रिलीजन के लोग रहते हैं, लैंग्वेज के लोग, कास्ट के लोग, एंड अलग उनकी एथनिसिटी होती है, यानी कि उनका धर्म एक नहीं होता, वो अनेक तरह के लोग होते हैं, उनका कल्चर अलग है, लैंग्वेज अलग है, खान पीन रहने सहने का पूरा तरीका अलग है। तो ऐसी सोसाइटी जहाँ पे एक नहीं अनेक कल्चर के लोग रहते हैं, जिसको आप डाइवर्सिटी कहते हैं। आप भारत को देख लीजिए, भारत डाइवर्सिटी वाला कंट्री है, तो उस कंट्री के लिए कॉम्प्लेक्स इक्वलिटी ही सही है, ये क्वेश्चन में कहा जा रहा है। तो आपको बताना है क्या सच में सही है कॉम्प्लेक्स जो इक्वलिटी है, इसके बारे में जॉन रोल्स के द्वारा भी कहा गया, लेकिन कॉम्प्लेक्स इक्वलिटी का जो मेन कॉन्सेप्ट है ये दिया गया है माइकल वोल्जर के द्वारा। आप इस इमेज को देखिए, ये है माइकल वोल्जर जी। इन्होंने क्या कहा अपनी बुक के अंदर, जो कि 1983 में आई थी, और इस बुक का नाम था स्फेयर्स ऑफ जस्टिस। यानी कि इन्होंने कहा कि जस्टिस के भी अलग अलग स्पेयर्स हैं। स्पेयर्स का मतलब क्या होता है हिंदी में? क्षेत्र है। अलग अलग क्षेत्र के अंदर इन्होंने बताया कि कैसे हमें क्या देना चाहिए लोगों को, जिससे कि कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट इन्होंने समझाया। तो पहले आपको ये समझना है कि इक्वालिटी का मतलब क्या होता है। इक्वालिटी का मतलब ये होता है कि जिसका जो हक है उसको वो मिलना चाहिए, किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन ना हो, किसी को ज्यादा कम देकर भेदभाव ना किया जाए। आप जरा एक बार पहले इस ए इमेज को देखिए, देन आप फिर इस बी वाले इमेज को देखना। ए इमेज में देखने के बाद आपको क्या लगता है, क्या ये इक्वालिटी की कंडीशन है?
या ये इक्वालिटी की कंडीशन है? अगर आप सही से देखोगे तो मान लो इनको ये गेम देखना है और यहाँ पे तीन बच्चे खड़े हुए हैं, यहाँ पे ये बॉल है, दीवार बनी हुई है यहाँ तक, इसको देखिए बहुत अच्छे सब कुछ दिखाई दे रहा है, इसको थोड़ी दिक्कत हो रही है देखने में, इसको उठना पड़ रहा है, देखिए इसका पाँव उठा हुआ है, इसके बाद इसको दिख ही नहीं रहा है। तो क्या ये इक्वालिटी है? इन गवर्नमेंट के द्वारा इनको जो रिसोर्सेज दिया गया खड़े होने के लिए ये बिल्कुल इक्वल दिया गया है। इस कंडीशन में क्या ये इक्वालिटी है? बिल्कुल भी नहीं है। इक्वालिटी ये है। इस कंडीशन में देखिए आप, जो कैपेबल है उसको वो क्यों दे रहे हो, ये देखिए ये कैपेबल है, ये देख सकता है और इसको दिक्कत हो रही है बट ये देख पा रही है, इसको दिक्कत हो रही थी इसलिए इसको पहले वाला जो मिला हुआ था ये रहा और इसके वाला जो था वो इसको दे दिया गया। ये है असली में इक्वालिटी। यानी कि इक्वालिटी का मतलब क्या है, समान को समान दो और जो असमान है उसको असमान दो। यानी कि जो पहले से ही कमजोर है उस वर्ग को इतना दो ताकि वो, यानी कि जो पहले से ही कमजोर है उसको इतना दो ताकि वो इसके लेवल में आ सके। तो समानता का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि सबको एक जैसा दो, समानता का मतलब होता है सबको इस तरीके से दो ताकि सबके साथ इक्वल ट्रीटमेंट किया जाए। पहले इस वाले इमेज को देखा, यहाँ पे हमें इक्वालिटी नहीं लगा, बट जब हमने इस वाले इमेज को देखा तब हमें समझ आया अच्छा इक्वालिटी ये होता है। आया आपको समझ में? इक्वालिटी का मीनिंग क्या होता है? सभी लोगों को समान अवसर देना, संसाधन देना। अगर हम मान लो सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी दे देंगे और रिसोर्सेज भी दे देंगे तो ये भी भाई सही नहीं है। मान लो हमने इक्वालिटी दे दिया, रिसोर्सेज भी दे दी, अपॉर्चुनिटी भी दी भाई, तो इस कंडीशन में जो कमजोर वर्ग है तभी रिजर्वेशन का कॉन्सेप्ट आया, यानी कि आरक्षण का कॉन्सेप्ट आया है। सभी लोगों को समान अधिकार या प्रतिष्ठा देना, सभी को इक्वल राइट्स देना, जाति, जन्म, धर्म, रंग, इस आधार पर कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो ये कॉन्सेप्ट इसकी मांग करता है, भेदभाव ना हो। एंड इसके लिए डेफिनेशन दी गई है, जैसे लोस्की के द्वारा क्या कहा गया, इस समानता का अर्थ है किसी को अपने विकास के लिए समान अवसर मिले। अब जो मुझे अपॉर्चुनिटी मिल रही है वो इसको भी मिले, यानी कि डिस्क्रिमिनेशन बिल्कुल भी ना हो, समान अवसर मिले सभी को। एंड वर्कर क्या कहते हैं यहाँ पे, समानता एक परिवर्तनशील अवधारणा है। परिवर्तनशील का मतलब ये चेंजेस होते रहता है, डायनेमिक है ये, टाइम टू टाइम अकॉर्डिंग। अगर आप देखोगे पास्ट में सबको इक्वल ट्रीटमेंट दिया गया, सबको इक्वल समझा गया। अगर आप देखोगे तो पास्ट में जो लोग जी रहे थे उनको अगर प्रेजेंट में देखा जाता है, जिनके साथ जो अत्याचार हुआ है, जिनको डिस्क्रिमिनेट का शिकार होना पड़ा है, तो उनके लिए सरकार स्पेशल करती है, इसलिए उनको रिजर्वेशन देती है। ये डायनेमिक है, टाइम टू टाइम इक्वालिटी का जो कॉन्सेप्ट वो चेंज होता रहता है। अब जिसके पास जो है अगर उसको वही चीज दे दोगे तो वो तो आगे बढ़ जाएगा, और जिसके पास नहीं है वो पीछे रह जाएगा। यही कॉन्सेप्ट लेकर आया मार्क्सवाद। कार्ल मार्क्स के द्वारा एक थ्योरी दी गई जिसको मार्क्सवाद कहा जाता है। कार्ल मार्क्स जर्मनी का रहने वाला था, उसने एक थ्योरी दी थी कि अमीर अमीर और गरीब गरीब होते जा रहे हैं, और इसके लिए जो पूंजीपति जो अमीर लोग हैं वही जिम्मेदार है, वही इनका शोषण करके अमीर बनते जा रहे हैं। इसलिए कार्ल मार्क्स ने क्या कहा कि समानता का अर्थ है सभी को समान अधिकार मिले और विशेषाधिकार ना हो, क्योंकि पैसे वाले लोगों को देखोगे आप तो दुनिया में सब कुछ इनकी चलती है। अब स्टेट के ऊपर इनका ही कंट्रोल है, अंबानी अडानी जैसे सब लोग कहते रहते हैं भाई पैसे वाले जो भी है, देखो आप कभी एसडीएम ऑफिस जाइए, आपको अगर कोई काम करवाना हो, अब गरीब लोग हो आपको सही मुंह से बात भी नहीं करेंगे, और चल वह पीछे हो, अरे भाई लाइन में आ, आपको इस तरीके से बोलेंगे कि भाई आप तो कुछ हो ही नहीं दुनिया के अंदर, यानी कि पैसा क्या चीज है, ये कार्ल मार्क्स बता रहा है यहाँ पे कि इसलिए विशेषाधिकारों खत्म करो, सभी को इक्वालिटी मिलना चाहिए, इसलिए ये कॉन्सेप्ट है यहाँ पे। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए इक्वालिटी टू टाइप्स के होते हैं। पहला होता है सिंपल इक्वालिटी। सिंपल इक्वालिटी का मतलब होता है साधारण समानता। साधारण का मतलब जैसे सभी को हम कहते हैं कि सभी को समानता मिलना चाहिए, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, यानी कि मान लो पैसा सरकार जिस तरह सबको दे रही है उतना ही सबको दे भाई। मान लो यहाँ पे चार बंदे हैं, चार बंदों में इसको सौ रुपये मिलता है भाई, इसको भी सौ रुपये मिलना चाहिए, कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो। यानी पैसा, पावर, हेल्थ, एजुकेशन, रिसोर्स जो भी सरकार डिस्ट्रीब्यूट कर रही है, जितने भी लोग हैं सबको इक्वलिटी के साथ करेगी, यानी कि सरकार डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी। इसको कहते हैं सिंपल इक्वलिटी, यानी कि साधारण समानता, जो दिखने में हमें समान लग रहा हो। लेकिन अब आता है कॉम्प्लेक्स इक्वलिटी, जो कि क्वेश्चन में पूछा भी गया है और ये बहुल समाज के लिए क्यों सही है ये भी आपको बताना है। तो कॉम्प्लेक्स इक्वलिटी में क्या होता है, इससे पहले फिर से आप याद करो, साधारण समानता में क्या था कि भाई एक गुड्स है, मान लो कि जो गुड्स है वो सभी डिफरेंट डिफरेंट लोगों में एक तरीके से बांट दो। यानी कि मान लो मेरे पास कुछ सब्जियां हैं, मान लो मेरे पास आलू है, प्याज है, टमाटर है, बैंगन है, गोभी है, मेरे बहुत सारी सब्जियां हैं, और अगर मेरे को सिंपल इक्वलिटी के साथ ये सारी सब्जियां सब में बांटनी है तो मैं क्या करूंगा, ऐसा नहीं कि भाई मैं इसको आलू दूंगा और इसको प्याज दूंगा, इसको टमाटर दूंगा, नहीं भाई ये इक्वलिटी नहीं होगा। अगर मैं इसको आलू दे रहा हूँ तो मैं सभी को आलू दूंगा, अगर मैंने एक को टमाटर दिया तो मैं सभी को टमाटर दूंगा। मेरा आप कहने का मतलब समझ रहे हो, साधारण समानता का मतलब होता है एक गुड्स को डिफरेंट डिफरेंट लोगों में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करना। गुड्स वही है लेकिन लोग अलग अलग हैं, आए आपको समझ में। लेकिन जो कॉम्प्लेक्स इक्वलिटी होता है इसमें डिफरेंट गुड्स, यानी कि मैंने अभी जो आपको सब्जियां बताई कि बहुत सारी सब्जी की वैरायटीज है मेरे पास, काफी सारी सब्जियां हैं। अब कॉम्प्लेक्स इक्वलिटी में क्या है, एक ही गुड्स को डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप में नहीं बांटना, बल्कि डिफरेंट डिफरेंट जो गुड्स है वो डिफरेंट डिफरेंट लोगों में बांटना है। इसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स इक्वलिटी। एग्जाम्पल दूं आपको मैं, मान लो मेरे पास आलू था, टमाटर था, बैंगन थी, भिंडी थी, मैं ऐसा एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको समझ में आए। तो मैं अलग अलग यानी कि डिफरेंट डिफरेंट गुड्स अब मैं डिफरेंट डिफरेंट पर्सन को दे सकता हूँ, ये कहता है कॉम्प्लेक्स इक्वलिटी। तो सिंपल इक्वलिटी में क्या होता है, एक गुड्स डिफरेंट डिफरेंट लोगों में बांटना, और complex equality different different goods different different person में बांटना। अब आपको आया समझ में, ये होता है डिफरेंस इसके अंदर। अब जो क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि भाई साधारण समानता बहुल समाज के लिए सही नहीं है, जहां पर डाइवर्सिटी होता है उसके लिए सही नहीं है, तो बिल्कुल सही बात है भाई। अब मान लो कि भारत के अंदर अलग अलग धर्म के लोग हैं, जाति के लोग हैं, मजहब के लोग हैं, और अलग उनका पॉलिटिकल इंटरेस्ट है, उनका रीजनल इंटरेस्ट है। अब हम सभी को एक ही जैसा ट्रीट करेंगे तो भाई खुश कैसे रहेंगे वो, बताइए। अब मान लो कि भाई नॉर्थ इंडिया के अंदर सब हिंदी ज्यादा बोलते हैं, अब हम साउथ इंडिया वाले को बोले भाई कि सबको हिंदी बोलना है, साउथ इंडिया के अंदर भी कंपलसरी है, तुम्हें हिंदी सीखना ही सीखना है, तो विद्रोह होगा। इतिहास उठा के देख लीजिए, यही तो होता आया है ना। तो सिंपल इक्वालिटी नहीं हो पाएगा, हम शिफ्ट करेंगे कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी पे। कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी इसलिए क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट लोगों के लिए डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास गुड्स यानी कि वस्तुएं होनी चाहिए जो हम डिस्ट्रीब्यूट करके उनको खुश कर सके। तो डाइवर्सिटी वाले कंट्री के लिए, बहुल समाज के लिए, जहाँ पे प्लूरल सोसाइटी है, प्लूरल का मतलब जहाँ पे एक नहीं अनेक कल्चर लैंग्वेज के लोग रहते हैं। अब इसमें क्या होगा, जिसकी जो नीड है उसके अकॉर्डिंग उसको हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। मान लो साउथ इंडिया वालों को हिंदी नहीं चाहिए, उनको अपनी रीजनल लैंग्वेज चाहिए, तो भाई उनको हम रीजनल लैंग्वेज देंगे। हाँ भाई अपने इसके अकॉर्डिंग काम कर लीजिए भाई, कोई दिक्कत नहीं है। अब भारत के जो नॉर्थ ईस्ट वाले हैं भाई, पहले हमें पहचान दो यार, उसके बाद हमें स्पेशल राइट्स दो, स्पेशल फैसिलिटीज दो एंड फाइनेंशियल हेल्प दो, इग्नोर ना किया जाए। नॉर्थ ईस्ट वाले, नॉर्थ के अंदर क्या होगा, इनका अलग है भाई, यहाँ पे रोजगार चाहिए, एजुकेशन चाहिए एंड एम्प्लॉयमेंट के साथ साथ यहाँ पे प्रोस्पेरिटी भी चाहिए, खुश लोग चाहिए एंड जो रिलीजन है ये हमारा मजबूत रहे। अब मान लो कि धर्म को कुछ देना है, एक ही चीज अगर होता और सभी धर्मों को देना होता, अच्छा सिंपल इक्वालिटी में होता है तो भाई रायता नहीं फैल जाता, सभी धर्म बोले हुए तो ये तो हमारे में लेते नहीं है। अब मान लो जो हिंदू धर्म के अंदर कल्चर चलता है, हम वही कल्चर बोले सबको फॉलो करना है, भाई ये तो गलत हो जाएगा। हिंदू धर्म वालों को हिंदू कल्चर फॉलो करने दो, मुस्लिम को मुस्लिम, सिख को सिख, ईसाई को ईसाई। अब आपको आया समझ में, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट चीज डिफरेंट डिफरेंट पर्सन में जब डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, इसको कहते हैं कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी। तो बहुल समाज के लिए कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी क्यों सही है, क्योंकि यहाँ पे लोग ही अलग अलग होते हैं, तो उनकी रिक्वायरमेंट अलग होगी, उनकी नीड अलग अलग होगी, तो इस हिसाब से उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाए ताकि वो, वो सेटिस्फाइड हो। तो ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है ये माइकल वोल्जर के द्वारा दिया गया है। अभी जो आपको मैंने बताया कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी का मतलब। अब ये दे देने के बाद इससे क्या होता है, इससे जो अलग अलग पहचान के लोग होते हैं उनको अपनी पहचान मिलती है, उनको अपने नीड के अकॉर्डिंग रिसोर्सेज मिलता है। अगर किसी के साथ इतिहास में कभी अन्याय हुआ हो तो उनके साथ न्याय होता है, भेदभाव खत्म किया जाता है, उनके कल्चर का सम्मान किया जाता है, उनके जो कल्चर उसका रिस्पेक्ट किया जाता है इसके अंदर। अगर इकोनॉमिक डिस्क्रिमिनेशन हुआ है किसी के साथ, मान लो कोई ऐसा बैकवर्ड क्लास है, जैसे भारत के अंदर एस टी, एस सी और ओबीसी है, अगर सिंपल इक्वालिटी होता तो हम सबको इक्वल ट्रीट करते, लेकिन कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी भारत के अंदर है। क्यों? क्योंकि जिसकी जो नीड है हम उसके अकॉर्डिंग उसको दे रहे हैं। अब रिजर्वेशन सबको तो मिलता नहीं है, रिजर्वेशन उसी को मिलता है जिसको नीड है उसकी। अभी वो आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं ताकि मुख्य धारा में आ जाए। अब वो डिबेट का अलग इशू है, कमेंट में भाई मेरे से लड़ने मत लग जाना, भाई उनके साथ ऐसा नहीं है वैसा नहीं है। बस मैं बता रहा हूँ कि जो थियोरेटिकल बातें हैं तो ये है कॉम्प्लेक्स इक्वालिटी, और ये प्लुरल सोसाइटी के लिए सही है क्योंकि वहाँ पर डाइवर्सिटी होती है, सभी के नीड के अकॉर्डिंग डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा तभी वो खुश रहेंगे, अदरवाइज झगड़ने लग जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नोजिक के न्याय के अधिकारिता सिद्धांत पर एक निबंध लिखें। रोल्स के निष्पक्षता के रूप में न्याय के सिद्धांत से यह किस प्रकार अलग है। Write an essay on the Nozick entitlement theory of justice and how it is different from the Rawlsian theory of justice as fairness. आपको बताना है इसके अंदर दो बंदे यहाँ पे और दोनों ने ही जस्टिस की थ्योरी दिया, पहला रोल्स है और दूसरा है नोजिक। दोनों के द्वारा जस्टिस के बारे में बताया गया है, आखिर न्याय का मतलब क्या होता है और न्याय के बारे में इन्होंने बताया भी है। तो पहले आपको मैं बताता हूँ कि इसका मतलब क्या है, न्याय का मतलब, then हम टॉपिक पे आएंगे कि उन दोनों ने क्या कहा है। देखिए सबसे पहले देखो, न्याय यानी जो जस्टिस है ये अंग्रेजी का वर्ड है जस्टिस, ये इसका ही इंग्लिश में है और ये हिंदी वर्जन है। तो ये जो वर्ड है जस्टिस ये लैटिन के जस वर्ड से निकला है और जस का मतलब होता है बांधना या संयोजन। That means आप किसी बंधन में ना हो और आपको आपका जो हक है आपको वो मिले। जैसे अरिस्टोटल क्या कहता है, न्याय का मतलब प्रत्येक व्यक्ति को समाज के सदस्य के रूप में उसका उचित भाग प्रदान करना ही न्याय कहलाता है। अब मान लो जिसका जो हक है उसको वो मिलना चाहिए, इक्वल ट्रीटमेंट किया जाए। अब मान लो इक्वलिटी है, लिबर्टी है, अगर आपको यही नहीं मिल रहा है तो जस्टिस हम कैसे कहेंगे आपके साथ जस्टिस हो रहा है। तो इक्वलिटी और लिबर्टी मिलेगा, जाहिर सी बात है कि आपके साथ जस्टिस हो रहा है। अन्याय का मतलब है कि आपका हक मार लेना, ये प्लेटो कह रहा है यहाँ पे। सवैन यहाँ पे क्या कहता है कि न्याय सार्वजनिक तथा एक व्यक्तिगत धर्म है, इससे राज्य और उसके सदस्यों को उच्चतम हित सुरक्षित रहता है। That means state के द्वारा यह तय किया जाना चाहिए कि किसके साथ न्याय हो रहा है, किसके साथ अन्याय हो रहा है, क्योंकि रूल ऑफ लॉ है, कानून के अकॉर्डिंग कानून डिसाइड करता है अगर जिसके साथ भी अन्याय हुआ है उसको कैसे न्याय मिले और जिसने अन्याय किया है उसको कैसे दंड मिले। मिल यहाँ पे क्या कहता है, जेएस मिल, न्याय उन नैतिक नियमों का नाम है जो मानव कल्याण की धारणाओं से संबंधित है, इसलिए जीवन के पथ प्रदर्शन के लिए किसी भी नियम से ये अधिक महत्वपूर्ण है। यानी कि न्याय मोरल रूप से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी व्यक्ति के लिए। न्याय एक व्यवस्थित और अनुशासित जीवन व्यतीत करने और उन कर्तव्यों का पालन करने के लिए भी है जो सोसाइटी में रहने के लिए बनाए गए हैं। देखो, कुछ नेचर के भी नियम होते हैं, हमें अपना और अपने के साथ साथ दूसरे के अधिकारों का भी सम्मान करना चाहिए। अब यहाँ पे जॉन रोल्स के द्वारा एक कॉन्सेप्ट दिया गया है, प्रक्रियात्मक न्याय और तात्विक न्याय। इसने क्या किया जॉन रोल्स ने कि प्रोसीजर और सब्सटैंटिव यानी तात्विक, कि उसका रिजल्ट क्या आया, सबको क्या कितना मिला, इस दोनों में फेयरनेस होना चाहिए। यानी कि मान लो कोई प्रक्रिया है, मान लो पॉलिटिक्स में नेताओं को चुनने का जो तरीका है, ये फेयरनेस के साथ हो, प्रोसीजरल हो। यानी कि तो न्याय के इसने दो प्रकार बताया, पहला है प्रोसीजरल यानी कि प्रोसेस में भी निष्पक्षता होना चाहिए तभी न्याय कहलाएगा। दूसरा तात्विक, जो डिस्ट्रीब्यूशन किया गया रिसोर्सेज वो सब तक सबको सही से मिले और जो सोसाइटी में सबसे बैकवर्ड है उसको सबसे ज्यादा मिले तभी न्याय कहलाएगा। यहाँ पे आपको मैं एग्जांपल देता हूँ, मान लो ये पूरी सोसाइटी है और सोसाइटी में यहाँ पे लोग रह रहे हैं और ये सारे जो गोल गोल मैं बना रहा हूँ ये, ये सारे सोसाइटी के लोग हैं और इन सभी लोगों में जो इधर के लोग हैं ये बहुत अपर क्लास के लोग हैं, खूब पैसे वाले हैं। मान लो गवर्नमेंट को जो रिसोर्सेज डिस्ट्रीब्यूट करना है वो इन लोगों के बीच में करना है, ये पूरी सोसाइटी के अंदर करना है। तो अभी जो हमने देखा जॉन रोल्स यहाँ पे कहता है कि सोसाइटी में जो इधर के लोग हैं ये सबसे अमीर हैं और इधर के जो लोग हैं ये इनसे थोड़े गरीब हैं बट अपर क्लास के लोग हैं, लेकिन जो इधर के लोग हैं ये पिछड़े हुए हैं और इधर के जो लोग बच गए ये पिछड़ों में भी सबसे पिछड़े हैं। तो जॉन रोल्स यहाँ पे क्या कहता है, रिसोर्सेज का सबसे ज्यादा फायदा इनको होना चाहिए जो पिछड़ों में भी सबसे ज्यादा पिछड़े हैं। सरकार को करना क्या चाहिए, इनसे टैक्स लेना चाहिए और इनमें बांट देना चाहिए। ये होता है इक्वलिटी यानी कि सब्सटैंटिव जस्टिस। तो procedural and substantive that means प्रक्रियात्मक और तात्विक, मतलब जो गुड्स है, जो रिसोर्सेज है, अगर उसका फायदा बैकवर्ड क्लासेस को हुआ है, जो सोसाइटी में सबसे बैकवर्ड है, जो पिछड़े लोग हैं, तो समझ लो वहां पे जस्टिस हुआ है। इसलिए जॉन रोल्स कहता है कि अमीरों से लो और गरीबों में बांट दो, सबके साथ इक्वालिटी हो जाएगा। अगर मान लो हम इनको भी देंगे, इनको भी देंगे और इनको भी देंगे, तो भाई ये तो पहले से ही आगे है तो और आगे बढ़ जाएंगे, और ये बेचारे जो पहले से ही पीछे और पीछे हो जाएंगे। ऐसे में भाई तो दिक्कत है ना, क्योंकि पैसे से पैसा बनता है, अब पैसा इन्वेस्ट करोगे तो वो आपको रिटर्न में देगा। इसलिए सारी बात जॉन रोल्स कहता है अपनी बुक के अंदर, और इसकी बुक का नाम है अ थ्योरी ऑफ जस्टिस, जो कि 1971 के अंदर आई थी। तो ये तो बात होगी जॉन रोल्स की। जॉन रोल्स पे अलग से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ जाता है, बट इस बार 2023 के अंदर जो क्वेश्चन आया था वो नोजिक के ऊपर आया था। चलिए हम जानते हैं नोजिक क्या कहता है। नोजिक जॉन रोल्स की आलोचना करता है, बोल रहा अच्छा बेटे अमीर से लोगों को गरीबों में बांट दो, है? ऐसा नहीं होना चाहिए। नोजिक क्या कहता है अपनी बुक के अंदर, उसकी बुक का नाम था अनार्की स्टेट एंड यूटोपिया, और ये जो बुक आई है इसकी, इस बुक के अंदर नोजिक ने अपने सिद्धांत दिए हैं। नोजिक यहाँ पे क्या कहता है कि मान लो कि एक इंसान है, ये इंडस्ट्री में बहुत मेहनत करता है, मेहनत से वो अपनी जमीनें धन दौलत बनाता है, और सरकार आज के टाइम पे उस पर हैवी टैक्स लगाकर गरीबी में बांट देती है। भाई ये तो गलत है ना यार, इसने मेहनत से किया है, काफी संघर्ष करके किया है ये, तो जो इसके हिस्से में है भाई वो इसके हिस्से में रहना चाहिए, कोई हाथ नहीं लगाएगा इसको। तो नोजिक क्या कहता है कि जो जॉन रोल्स कह रहा है कि भाई इनसे लो और गरीबों में बांट दो, भाई ये तो गलत है। ये कहता है कि जो हिस्सेदारी उसको मिली हुई है ये वैध है, ये लीगल है, इसमें कोई इंटरफेयर नहीं कर सकता। तो नोजिक जॉन रोल्स के इस थ्योरी के अगेंस्ट में है कि वो जो आगे है सोसाइटी में उनसे लो और पिछड़ों में बांट दो, ये इसके अगेंस्ट में है। नोजिक कहता है जिसके पास जो है उसके पास आज इसलिए ही है क्योंकि इतिहास की वजह से है। इतिहास में उसने पक्का कोई ऐसे कर्म किए होंगे, इसलिए आज उसके पास ये है। सबने थोड़ी शोषण किया है भाई, इसलिए नोजिक अपना ये सिद्धांत देता है। अब दोनों में डिफरेंस पूछा गया है तो चलिए डिफरेंस की हम बात करते हैं यहाँ पे। सबसे पहले नोजिक क्या कहता है, ये व्यक्ति अधिकारों और हकदारियों की बात करता है। हकदारी का सिद्धांत, जो व्यक्ति के पास है उसके ऊपर उसका हक है, उसी का वो हकदार है, उससे कोई छीन नहीं सकता। बट जॉन रोल्स क्या कहता है कि निष्पक्षता और समानता कब आएगी सोसाइटी में, जब फेयरनेस के साथ सबको डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा, जो रिसोर्सेज है उसको इस तरीके से बांटा जाए ताकि सबको इक्वलिटी के साथ मिल भी जाए और जो बैकवर्ड है उनको थोड़ा ज्यादा मिल जाए भाई। अब मान लो जैसे कि टीचर है, एक इंजीनियर है, एक डॉक्टर है और एक लेबर है, अलग अलग कैटेगरी के लोग हैं। अब इनके पास टैलेंट भी अलग है, इन्होंने काफी संघर्ष भी किया होगा अपनी लाइफ में सक्सेस होने के लिए। तो मान लो अगर रिसोर्सेज को बांटना है, इसको सौ रुपये दे रहे हैं, इसको भी सौ रुपये दे रहे हैं, इसको भी सौ रुपये और इसको भी सौ रुपये, तो ये जस्टिस नहीं है भाई। ये क्या कहता है, निष्पक्षता तभी आएगी जब इन सबको सौ सौ रुपये दो और इनको आप डेढ़ सौ रुपये दो, तभी इक्वलिटी होगी। क्यों? क्योंकि ये पिछड़ा है भाई, अभी अभी बैकवर्ड है ना ये, इसके पास रिसोर्सेज है नहीं, तो ये इनके बराबरी कैसे कर सकता है, ये इनके पास तो सब कुछ है, इनकी सैलरी भी आई होगी। अब आपको आ गया समझ में यहाँ पे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, पिछड़े में जो सबसे ज्यादा पिछड़ा है उसको ज्यादा दो तभी इक्वलिटी होगी, जॉन रोल्स कह रहा है। बट नोजिक कहता है ऐसा नहीं भाई, ये भी तो मेहनत कर रहे हैं ना, ये आज इस काबिल बने हैं अपना संघर्ष करके। अब देखा जाए तो दोनों ही कहीं ना कहीं अपनी जगह आपको सही लगने लग जाएंगे, लेकिन कुछ ना कुछ सभी सिद्धांत में कमियां होती है, कोई भी थ्योरी परफेक्ट नहीं होती। एंड नोजिक क्या कहता है यहाँ पे, सीमित भूमिका वाला राज्य होना चाहिए, यानी कि जो स्टेट का जो रोल है वो मिनिमम होना चाहिए। स्टेट को ऐसा इंडिपेंडेंट कानून ना बनाए जिससे कि लोगों की लिबर्टी में खतरा आ जाए, उसके पास जो रिसोर्सेज है उससे वो ना छीन ले, उसकी रिसोर्सेज पे सिर्फ उसी का अधिकार है। बट रोल्स क्या कहता है यहाँ पे, नहीं भाई, हमें उचित वितरण करना है, हमें डिस्ट्रीब्यूशन करना है, इसके लिए हम रिसोर्सेज को लेंगे और हम सब में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे और जो बैकवर्ड है उनको ज्यादा दे देंगे, इससे क्या होगा, जस्टिस हो जाएगा। बट दोनों की बातें अलग अलग है। ये बोलता है कि न्यायपूर्ण तभी होगा जब सभी को उसके पास अधिकार रहने देंगे। अगर सोसाइटी में कुछ लोग अमीर हैं तो भाई अपने वजह से अमीर है ना, वो गरीब तो अपने वजह से गरीब है। अगर सोसाइटी में ये वाली इनइक्वालिटी है भी अमीर गरीब की, तो ये तो सही है, तो नोजिक इसको सही मानता है, बट जॉन रोल्स इसको गलत मानता है। ये बोलता है नहीं भाई, ये इनइक्वालिटी समाज को स्वीकार नहीं है, हमें कम सुविधा वाले लोगों को लाभ यानी प्रॉफिट देना होगा, तभी जस्टिस हो सकता है। इसलिए जॉन रोल्स निष्पक्षता और इक्वालिटी की बात करता है और ये बात करता है मालिकाना हक की। ये किसी सपने और किसी इमेजिनेशन की बात नहीं करता, बल्कि जॉन रोल्स सपने की बात करता है, एक ऐसे इमेजिनेशन की बात करता है जहाँ पे एक लोगों को कुछ पता नहीं था, वो एक पर्दे के पीछे थे, अचानक से वो निकले, उनको सारी सोसाइटी में रिसोर्सेज दिखा और एक एक करके उन सबको लगा कि भाई हमें ये भी चाहिए वो भी चाहिए, और यहीं से जो कॉन्फ्लिक्ट है वो स्टार्ट होता है। तो ये था दोनों की थ्योरी के बीच में डिफरेंस। अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अधिकारों की तीन पीढ़ियों के बारे में बताइए। जो राइट्स हैं उसके तीन पीढ़ी है। Write an essay on the evolution of three generation of rights. देखो राइट्स की डिमांड कब हुई है, जब हमें लगा कि भाई ये हमारे पास नहीं है या हमारे ऊपर अत्याचार किया जा रहा है, हमारी लिबर्टी को खतरे में डाला जा रहा है, तब लोगों ने जाके अधिकारों की मांग करी। जैसे 1776 में दुनिया का पहला देश हुआ ऐसा अमेरिका जो ब्रिटेन से आजाद हुआ। इसके बाद 1789 में फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ तो वहां पे अधिकारों की बात की गई। 1776 में अमेरिका के अंदर भी फंडामेंटल राइट्स की बात की गई। देखते देखते एक एक करके दुनिया के तमाम देशों के अंदर संघर्ष हुआ और इक्वालिटी, लिबर्टी, जस्टिस, डेमोक्रेसी की डिमांड उठी। राजा अत्याचार कर रहा है, राजा को गद्दी से हटाओ, डेमोक्रेटिक कंट्री होगा जहाँ पे लोग वोट खुद डालेंगे। तो अलग अलग अधिकारों की डिमांड उठी है अलग अलग टाइम पे। तो वो अलग अलग टाइम कौन कौन से हैं, इससे पहले देखते हैं हम अधिकार को लेकर क्या क्या डेफिनेशन दी गई है। सबसे पहले हेरोल्ड जे उसकी। ये क्या कहते हैं कि अधिकार सामाजिक जीवन की वे परिस्थितियां जिनके बिना आमतौर पर कोई व्यक्ति अपना विकास नहीं कर सकता। लोस्की क्या कहता है कि अधिकार उतना ही जरूरी है जितना आप खाना पीना आपके लिए जरूरी है। एंड अर्नेस्ट वॉकर क्या कहता है यहाँ पे, अधिकार न्याय की उस सामाजिक व्यवस्था का परिणाम है जिस पर राज्य और उनके कानून आधारित है। दैट मीन्स वर्कर यहाँ पे कहता है तो राइट्स है ये एक रिजल्ट है जस्टिस का, क्योंकि जब हम कहते हैं कि आपको हक मिलना चाहिए ये जस्टिस कहलाता है, तो यही तो अधिकार भी कहलाता है। मेरे पास वो सब कुछ है जो एक इंसान होने के नाते मुझे मिलना चाहिए, तो जाहिर सी बात है कि भाई मेरे पास जस्टिस है यहाँ पे, मेरे पास अधिकार है यहाँ पे। बट अधिकारों की डिमांड अलग अलग टाइम पे अलग अलग हुई है। इसको तीन पीढ़ी में बांटा गया है। जैसे हम चैप्टर बांट देते हैं, तीन चैप्टर बांट देते हैं, या हम तीन सिलेबस बांट देते हैं, तीन क्लास बांट देते हैं, वैसे ही यहाँ पे तीन पीढ़ी बांट दी गई है। इसमें सबसे पहला जो जनरेशन है, फर्स्ट जनरेशन है जिसने राइट्स की डिमांड करी थी, उस टाइम पे इसी की जरूरत थी, वो था नागरिकता और राजनीतिक अधिकार। याद करो पहले पॉलिटिकल राइट्स लोगों के पास था नहीं, वोट डालने का अधिकार होता नहीं था भाई, राजा शासन क्या करते थे, राजा मर गया उसका बेटा राजा बन जाया करता था, यानी कि हायरार्की सिस्टम था जिसको हम मोनार्की सिस्टम कहते हैं, राजतंत्र हुआ करता था। तो लोगों को लगा भाई कि इस टाइम तो भाई हमें राजनीतिक अधिकार की डिमांड चाहिए भाई, तो यहाँ पे लोगों ने पॉलिटिकल राइट्स की डिमांड करी। लोगों को नागरिकता भी नहीं दिया जाता था जल्दी, तो यहाँ पे नागरिकता और राजनीतिक अधिकार यानी कि civil rights and political rights की यहाँ पे डिमांड की गई। पहला राइट्स ये हो गया हमारा। इसी को आपको डिफाइन कर देना है कि अफ्रीकन कंट्रीज में, यूरोपियन कंट्रीज में और एशियन कंट्रीज के अंदर इनकी डिमांड की जा रही थी। एंड इसके बाद आता है सेकंड जनरेशन का राइट, वो है आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक। देखो पॉलिटिकल राइट्स हमें मिल गया, अब हमारे अकॉर्डिंग देश का नेता बन रहा है, हम वोट डालने लग गए भाई अब तो, यानी कि ये टाइम है सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन सेंचुरी की। बट अब जब नाइनटीन सेंचुरी में हम आगे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो गया 1750 से लेकर 1850 के बीच में, तो भाई यहाँ पे जिसके पास इंडस्ट्री है, जिसके पास पैसा है, वो तो अमीर बन गया, बेचारा गरीब गरीब रह गया। तो यहाँ पे जो सेकंड जनरेशन का राइट है, इकोनॉमिक इक्वालिटी की डिमांड कर रहा है, यहाँ पे आर्थिक अधिकार की बात की जा रही है, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकार की डिमांड की जा रही है। यानी कि सेकंड जनरेशन के लोगों ने जो कि नाइनटीन और ट्वेंटी सेंचुरी के स्टार्टिंग स्टार्टिंग तक इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल राइट्स की डिमांड करी है। एंड जो थर्ड जनरेशन के लोग हैं उन्होंने किसकी डिमांड करी है, उन्होंने डिमांड करी है एकजुटता। भाई देखो सब कुछ तो मिल गया, अब यूनिटी होना जरूरी है और पर्यावरण हमारे लिए बहुत खतरनाक हो जाएगा अगर ये डिसबैलेंस हो गया तो, इसलिए पर्यावरण के अधिकार हमारे पास होने चाहिए। पर्यावरण को हम सबको मिलकर प्रोटेक्ट रखना है, हमें इतना ज्यादा प्रदूषण भी नहीं करना भाई, सीओ टू की मात्रा कम करना है। अगर आप देखोगे आजकल तो ज्यादातर जो कॉन्फ्रेंस भी होते हैं वो इन्वायरमेंट को लेकर होते हैं, मोदी जी भी गए भी थे, है ना। तो थर्ड जनरेशन के जो राइट्स है वो यूनिटी है, एजुकेशन कह सकते हो, वुमेन राइट्स कह सकते हो, ये सब इसके अंदर शामिल है, और पर्यावरण अधिकार यानी कि इन्वायरमेंटल राइट्स। तो ये डायग्राम आपको बना देना, तो ये फ्लो चार्ट आपको बना देना है अपने आंसर के अंदर। तो ये तीन पीढ़ी के यानी तीन जनरेशन के राइट्स है, इसमें आपको यही बताना है बस। बाकी मैंने आपको वीडियो में बताया हुआ है अपने, आप उसको दे सकते हो। मैंने पूरी प्लेलिस्ट की लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। एंड सिक्स क्वेश्चन क्या है, क्या सुरक्षात्मक भेदभाव का सिद्धांत निष्पक्षता के सिद्धांत का उल्लंघन करता है, यानी कि does the theory of protective discrimination violate the principle of fairness, explain with suitable examples. देखो आपको इसमें ये बताना है प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन होता क्या है। प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है अफर्मेटिव एक्शन, यानी कि कुछ लोगों को प्रोटेक्ट रखने के लिए किया गया डिस्क्रिमिनेशन प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन कहलाता है, सुरक्षात्मक भेदभाव कहलाता है। अब मान लो सोसाइटी में इतने सारे लोग रह रहे हैं, अभी मैंने आपको बताया था, तो इनमें से कुछ भाई बैकवर्ड क्लास के लोग भी होंगे। अब उसका चाहे आधार चाहे कास्ट हो या इकोनॉमिक बैकग्राउंड हो, बट कुछ बैकवर्ड भी तो होंगे ना। तो इन लोगों को रिजर्वेशन देना, जिसको भारत के अंदर रिजर्वेशन या आरक्षण कहा जाता है और अमेरिका के अंदर इसको अफर्मेटिव एक्शन कहा जाता है, सकारात्मक कार्रवाई कहा जाता है। तो अगर हम इनको रिजर्वेशन दे रहे हैं तो क्या हम ये सही कर रहे हैं? क्या ये निष्पक्षता का सिद्धांत जो थ्योरी ऑफ फेयरनेस है, क्या ये उसका उल्लंघन तो नहीं कर रहा? और थ्योरी ऑफ फेयरनेस जो है, निष्पक्षता का जो सिद्धांत है, ये जॉन रॉल्स के द्वारा दिया गया है। तो जॉन रॉल्स तो यहाँ पे कहता है कि नहीं भाई, हम निष्पक्षता सिद्धांत का उल्लंघन कहाँ कर रहे हैं, भाई जिसके पास जो नहीं है उसको हम देंगे तभी तो भाई ये नॉर्मली ये सभी लोगों के बराबर में आ पाएंगे, वरना तो भाई इनका एक्सप्लोइटेशन होता रहेगा। इसलिए यहाँ पे ये डिबेट का इशू है, आपको इसमें यही बताना है कि अवसर की समानता हम सबको दे देते हैं, बट इक्वालिटी का यूज करते हुए जो गरीब है बेचारे वो गरीब रह गए तो भाई पिछड़ा तो पिछड़ा रह जाएगा। इसलिए निष्पक्षता का सिद्धांत के बारे में आपको बताना है, क्योंकि सुरक्षात्मक भेदभाव तो आपको समझ में आ गया। सुरक्षात्मक भेदभाव का मतलब कमजोर लोगों को दिया गया रिजर्वेशन यानी कि आरक्षण, ताकि उनका शोषण ना हो और जो इतिहास में उनके साथ शोषण हुआ है उससे वो उभर पाए, यानी कि अपने उस नुकसान की वो भरपाई कर पाए। जैसे कि आज S T, S C, O B C समुदाय कम्युनिटी को दिया जाता है, आज तो ई डब्ल्यू एस भी जोड़ दिया गया मोदी गवर्नमेंट के द्वारा। बट यहाँ पे निष्पक्षता का सिद्धांत अभी आपको ये बताना है। निष्पक्षता का जो सिद्धांत है जॉन रॉल्स के द्वारा दिया गया है अपनी book a theory of justice जो कि 1971 में आई थी। इसके अंदर जॉन रॉल्स ने क्या कहा कि अगर ऐसा किया जाता है जो सोसाइटी में सबसे बैकवर्ड है और उनको दिया जा रहा है तो इसमें कोई गलत नहीं है, क्योंकि न्याय तो तभी होगा ना भाई जब जो बैकवर्ड है उसको ज्यादा दिया जाए, तो इसमें क्या गलत है। बट ये तो जॉन रॉल्स कह रहा है। तो जॉन रॉल्स का मानना है कि समाज में सभी व्यक्तियों का ज्ञान समान नहीं होता और ना ही वेतन समान होता है और ना ही समान आर्थिक और सामाजिक दशा होती है। इसलिए जॉन रॉल्स कहता है कि सब लोग समाज सोसाइटी में अलग अलग है, कोई अमीर है तो भाई कोई गरीब है, तो इसके अकॉर्डिंग भी रिसोर्सेज भी इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जाए, अमीर की अमीरी देखकर और गरीब की गरीबी देखकर डिस्ट्रीब्यूट किया जाए भाई, तो ये जरूरी है। इसलिए कमजोर व्यक्ति को अगर इसका लाभ ज्यादा होता है तो ये ठीक है, ये जॉन रॉल्स का कहना है। बट जो निष्पक्षता का सिद्धांत है, हम अगर सही में देखें सही मायनों में, तो मुफ्त की चीजें देना या आरक्षण देना भाई कास्ट के बेस पे, ये कहाँ से सही होता है? तो इसके लिए डिबेट का इशू है, तो यही आपको इसमें ये बताना है कि क्या ये सही है क्या गलत है। इस पे आपको पूरा डिबेट लिखना है, आपको अपने विचार भी आप इसमें लिख सकते हो, आपके क्या विचार इसके अंदर। बाकी आरक्षण भी जरूरी है, ये जरूरी है कि आरक्षण का जो क्राइटेरिया है इसको जरूर बदला जाए, लेकिन आरक्षण का जो क्राइटेरिया है ये कास्ट पे ना होकर ये इकोनॉमिक पे हो सकता है, आरक्षण खत्म नहीं होना चाहिए। तो निष्पक्षता का सिद्धांत का उल्लंघन तभी होता है जब आरक्षण का फायदा गलत लोग उठा रहे होते हैं। तो आपको इसमें यही बताना है। बाकी इसकी मैंने वीडियो बना रखी है प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन की, देख लेना आप, मैंने प्लेलिस्ट की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है आप। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नारीवादी राजनीतिक सिद्धांत में निजी बनाम सार्वजनिक पर बहस कीजिए। आपको बताना है कि discuss the private versus public debate in feminist political theory. देखो फेमिनिस्टों के द्वारा क्या कहा जाता है या फेमिनिस्ट कौन होते हैं? फेमिनिस्ट वो सभी लोग होते हैं जो महिलाओं और पुरुषों में समानता की बात करते हैं, मेल एंड फीमेल में। तो, तो इनका सीधा सा मतलब है कि भाई जो पुरुषों को मिल रहा है वो महिलाओं को भी मिले, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। तो फेमिनिस्ट यानी कि नारीवादियों के द्वारा कहा जाता है कि जैविक भेद के अतिरिक्त, यानी कि जो बायोलॉजिकल डिफरेंसेस है हमारे बॉडी पार्ट्स में, एक मेल और फीमेल के अंदर, जो भगवान ने ही बनाया, जो नेचर ने ही बनाया, भाई वो तो डिफरेंस है ही है। देखो उस डिफरेंस को तो हम नकार नहीं सकते, बट आज महिलाओं के साथ कुछ ऐसे भी डिस्क्रिमिनेशन किए जाते हैं जो नेचर ने नहीं किए। बायोलॉजिकल डिफरेंस तो नेचर ने किए हैं, बट ऐसे डिस्क्रिमिनेशन जो नेचर ने नहीं किए वो सोसाइटी ने किए हैं। तो समाज के द्वारा जो भी डिस्क्रिमिनेशन क्रिएट किया गया है महिला और पुरुष में, मेल एंड फीमेल में, समाज ने किया तो समाज इसको खत्म भी तो कर सकता है, इसलिए महिला ये कहती है। तो ये तो हो गया नारीवाद। नारीवाद महिला और पुरुष में समानता की बात करता है और पेट्रियार्की सिस्टम यानी कि जब पुरुष के बाद उसकी संपत्ति बेटों की होगी, बेटियों का अधिकार नहीं होगा प्रॉपर्टी पे, इसकी खात्मा की बात करते हैं पेट्रियार्की सिस्टम। जब पुरुष प्रधान समाज है हमारा, मेल डोमिनेंट सोसाइटी, ये इसकी एंड की बात करते हैं। तो ये तो हो गया हमारा फेमिनिज्म। लेकिन ये प्राइवेट और पब्लिक, इसका मतलब क्या है यहाँ पर? बट यहाँ पे क्वेश्चन में कहा गया प्राइवेट एंड पब्लिक की डिबेट, इसका मतलब यहाँ पे क्या है? नारीवादियों ने कहा निजी ही राजनीति है, यानी कि निजी बनाम सार्वजनिक। सार्वजनिक का मतलब क्या होता है? जो सभी के लिए हो। निजी का मतलब प्राइवेट, एक महिला का जो प्राइवेट लाइफ है, उसे घर, बाल बच्चे, डोमेस्टिक लाइफ उसका। तो यहाँ पे नारीवाद एक कॉन्सेप्ट देते हैं, निजी ही राजनीति है, यानी कि राज्य के पास सार्वजनिक क्षेत्र यानी कि पब्लिक सेक्टर में सोसाइटी के सभी लोग जहाँ पे रह रहे हैं, सभी लोगों के लिए कानून बनाने का अधिकार तो है। जैसे सरकार के द्वारा तीन तलाक के ऊपर कानून बनाया गया तो सरकार ये कानून बना सकती थी, ये सभी के लिए बनाया गया है, तो ये हो गया सार्वजनिक क्षेत्र यानी कि पब्लिक सेक्टर। लेकिन सरकार उन जगह पे इंटरफेयर नहीं कर सकती जो एक महिलाओं के घर में होता है। इसलिए फेमिनिस्ट क्या कहते हैं कि निजी ही राजनीति है। राजनीति अगर सरकार पब्लिक सेक्टर में करती है तो वहां पे सरकार इंटरफेयर कर सकती है, दखल दे सकती है, लेकिन जो निजी सेक्टर है महिला का, वहां पे नारीवाद ये कहते हैं कि महिलाओं के साथ जितना भी अत्याचार शोषण होता है वो तो उसके घर के अंदर होता है, यानी कि निजी ही राजनीति है, उसका जो प्राइवेट लाइफ है पूरा राजनीति से भरा हुआ है, कॉन्फ्लिक्ट वहीं पे है मेन, और वहां से संविधान नहीं निकल पाता। इसलिए ये चाहते हैं कि निजी ही राजनीति में यानी कि जो इसका डोमेस्टिक लाइफ है वो बेकार ना हो, उसको ठीक करने की डिमांड करती है। तो राजनीतिक सिर्फ सार्वजनिक और सरकार के दायरे में सीमित नहीं है, बल्कि यह हमारे जीवन के सभी पहलुओं में समाई हुई है, जिसमें निजी जीवन भी आता है। यह एक ऐसा समय था जब परिवार में महिलाओं का सबसे ज्यादा शोषण होता था, इसलिए नारीवादियों ने इसे सार्वजनिक करने की बात कही, यानी महिलाओं का शोषण उनके परिवार के द्वारा ही किया जाता था और जब मेन फोकस सोसाइटी पे रहता था, पब्लिक सेक्टर पर रहता था, इसलिए जरूरी यह है कि पब्लिक के साथ साथ प्राइवेट सेक्टर में भी इसका ध्यान दिया जाए। इसके लिए कुछ थिंकर जिन्होंने आवाज उठाई, जैसे पहले थिंकर आप इस इमेज में देखिए, यह सुजन मोलर ओकिन, इन्होंने अपनी आवाज उठाई, जिनके द्वारा कहा गया परिवार के अंदर पॉलिटिक्स ना हो, कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो, जो भी समस्याएं बढ़ रही है उसका सॉल्यूशन बातचीत और समझा बुझा कर किया जाए। क्योंकि जब भी देखा जाता है जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को लेकर तो फैमिली से ही एक आवाज उठती है कि भाई अरे लड़की हो गई, अरे यार ये तो बेकार हो गई, लड़का हो गया, अरे हाँ भाई भाई बहुत खुशी हुई, बहुत खुशी हुई। आज सोसाइटी में इस कॉन्सेप्ट में चेंजेस आई है, बट सोसाइटी एक लंबे दौर से इस डिस्क्रिमिनेशन का शिकार रही है, इनइक्वालिटी बढ़ी है महिला और पुरुष को लेकर। इसलिए ये पेट्रियार्की सिस्टम के एंड की बात करते हैं। एंड भारत के अंदर महिलाओं की स्थिति अब बेहतर हुई है, चाहे एजुकेशन हो, डिफेंस हो, हेल्थ हो, सभी सेक्टर में आज महिला आगे है। बट इसके बावजूद भी इतिहास में देखेंगे हम महिलाओं के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता आया है। एंड इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आता है वो आता है, क्या सेंसर की अवधारणा सही है? सेंसरशिप क्या सही होता है? सेंसरशिप का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि सरकार लिखित यानी कि जो रिटर्न है या जो ओरल रूप से या किसी भी तरीके से प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया या टेलीविजन, रेडियो, जिस भी तरीके से जो सूचनाएं दी जाती है जनता तक, सरकार का उस पर कंट्रोल हो जाना, इसको कहा जाता है सेंसरशिप। अब ये सेंसरशिप क्या सही है? क्या सरकार का कंट्रोल होना सही है? क्या पता सरकार कंट्रोल करके निरंकुश बन जाए, तानाशाही बन जाए, डिक्टेटर बन जाए, और डिक्टेटर बन जाने के बाद भाई लोकतंत्र खतरे में आ जाएगा ऐसे तो। इसलिए रेडियो टेलीविजन पे सेंसरशिप होना सही है या नहीं, ये डिबेट का इशू है। अब आपको बताना है कि कब सरकार सेंसरशिप लगा सकती है। तो सरकार सेंसरशिप कुछ कंडीशन में लगा सकती है। जैसे पहला है इमरजेंसी कंडीशन, जो कि इंदिरा गांधी जी ने लगाया था। हाँ, उसका मिसयूज अलग हुआ, वो अलग बात है, वो डिबेट का इशू है, बट इमरजेंसी कंडीशन में सरकार सेंसरशिप लगाती है कि भाई हम कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन लीक नहीं कर सकते जो हमारे देश के लिए खतरा पैदा कर दे। इसलिए कुछ यहाँ पे पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ जो आपको बताना है। पहला है नैतिकता। अगर कोई ऐसी चीज है सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है जो अश्लील हो, आपत्तिजनक हो और मोरल रूप से वो ठीक नहीं है, प्रोटेक्शन ऑफ पब्लिक मोरल्स के लिए यहाँ पे सरकार सेंसर लगा सकती है। जैसे कि पोर्नोग्राफी वगैरह हो गया, सरकार ने लगाया हुआ है, इस पे मना किया हुआ है, नहीं चला सकते आप, भारत के अंदर बैन किया गया है कई सारे पोर्न साइट्स वगैरह को, है ना। एंड नेशनल सिक्योरिटी, यानी कि उन सूचनाओं का प्रसार करने से सरकार रोक लगा सकती है जो नेशनल सिक्योरिटी को खतरे में डाल देगी। तो नेशनल सिक्योरिटी वाली बातों को सरकार नहीं बता सकती। एंड ऐसे भाषण जो नफरत फैला सकती है, ऐसे भाषण को रोकना सरकार की जिम्मेदारी है। सरकार इस पे भी सेंसर लगाती है, यानी ये करने से भी सरकार आपको रोक सकती है। नाबालिगों की सुरक्षा, यानी कि इंटरनेट मीडिया पे कोई ऐसा ना सर्कुलेट हो रहा हो जो नाबालिगों को, जो 18 साल से भी कम लड़की हैं उनके लिए खतरा हो, उनकी परवरिश के लिए खतरा हो। एंड जो पब्लिक ऑर्डर है ये बना रहे, कोई ऐसी सूचना सर्कुलेट ना हो जो किसी स्पेशल एक कम्युनिटी को भड़का दे, तो यहाँ पे भी सरकार सेंसरशिप लगाती है। देखते हो जब मूवी बनती है तो उसे सेंसर से पास करवाना होता है, तो सेंसर ये डिसाइड करती है कि मूवी लोगों को दिखाने लायक है या नहीं, क्योंकि इससे लोगों पर निगेटिव इंपैक्ट भी पड़ सकता है। वैसे सेम सरकार भी एक सेंसर लगाती है, क्या समाज के लिए सही है क्या नहीं है। दुष्प्रचार की रोकथाम, कोई झूठी या कोई ऐसी भ्रामक जानकारी फैला रहा हो सोशल मीडिया से बहुत तेजी से फैल भी जाता है, जो सोसाइटी के लिए सही नहीं है, सरकार इस पर भी सेंसर लगा सकती है। तो I hope आपको जितने भी मैंने यहाँ पे क्वेश्चंस बताए समझ में आ गए होंगे। अब चलिए अब हम बात करते हैं अपने शॉर्ट नोट्स की, जो कि एग्जाम में एंड में आता है, जिसमें आपको चार ऑप्शन दिया जाता है, चार में से कोई दो करना होता है, बट मैं आपको चारों के बारे में बता देता हूँ क्या क्या आपको लिखना है, इसके अंदर थीम बता देता हूँ। बाकी जो मैंने चैप्टर वाइज आपको समझाया उसमें सब कुछ बताया हुआ है मैंने। जैसे फर्स्ट पॉइंट है राजनीतिक सिद्धांत का पतन, यानी कि decline of political theory. Decline का मतलब क्या होता है, आज इसका पतन हो गया, क्या इसको पढ़ा नहीं जाता आज? तो इसके ऊपर विचार दिया है जर्मिनो ने, लिपसेट ने दिया है, अल्फ्रेड कोवन ने दिया है, बर्लिन ने दिया है और डेविड ईस्टन ने दिया है। तो इनके विचार आपको ये बताना है। देखो एग्जाम के अंदर आप इस तरीके से फ्लो चार्ट का जरूर यूज़ कीजिए ताकि आपको लिखना कम पड़े और टॉपिक फ्लो चार्ट के अंदर देने से टीचर पर काफ़ी अच्छा इंप्रेशन भी जाता है। तो यहाँ पे क्या है, आज Political Theory का वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद यानी कि 1945 के बाद थियोरेटिकल चीज़ों के बाद कम किया जाने लग गया और ये सिर्फ एकेडमिक सब्जेक्ट बन के रह गया, यानी कि सिर्फ स्कूल्स और कॉलेज में पढ़ाने वाला एकमात्र सब्जेक्ट बन के रह गया Political Theory. बट धरातल पे जो इसके अंदर बातें हम पढ़ते हैं कहीं पे इसको इम्प्लीमेंट भी नहीं किया जाता है ना, ये बात यहाँ पे कही जा रही है, इसलिए इसका डिक्लाइन हो गया। नए नए विचारधारा आ गया भाई। अब Political Theory के अंदर सिर्फ हमने जो विचारधारा पढ़ी है तीन चार, उसके अलावा और भी नए नए विचारधारा आ गए एंड व्यवहारवाद का उदय और प्रभाव हुआ। नए नए तकनीक के आ जाने से प्रैक्टिकल चीज़ों पर ज़्यादा जोर दिया गया, साइंटिफिक चीज़ों पर ज़्यादा जोर दिया गया, पॉलिटिकल थ्योरी यहाँ से डिक्लाइन की ओर चला गया। एंड पॉलिटिकल थिंकर जो रहे हैं जैसे कार्ल मार्क्स, डेविड ईस्टन, इन सब के द्वारा जो थ्योरीज दी गई, और ऐसे और भी लोग हैं जिन्होंने साइंटिफिक चीज़ों की बात ना करके जो फिलोसफिकल बातें की वो आज धरातल पे नहीं है, और जो बात उस टाइम के लिए सही थी वो आज सही नहीं है, आज उनका रिलेवेंस खत्म हो गया। तो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल थ्योरी का जो डिक्लाइन है वो होता चला गया। क्लियर है। एंड इसके बाद जो नेक्स्ट पूछा गया आपसे वो है फ्रीडम एंड इक्वलिटी के बीच में क्या संबंध है, क्या रिलेशन है। देखो वास्तव में यदि दोनों को देखा जाए तो दोनों ही एक दूसरे के पहलू हैं। एक पिता है तो एक माता है, एक हेड है तो एक टेल है, एक गर्लफ्रेंड है तो एक बॉयफ्रेंड है, एक लेफ्ट हैंड है तो एक राइट हैंड है। इसका मतलब ये हुआ कि दोनों ही एक दूसरे के बिना अधूरे हैं। लिबर्टी का मतलब यहाँ पे क्या होता है, मैकियावेली कहता है कि बंधनों का अभाव लिबर्टी नहीं है जहाँ पे कोई भी बाउंडेशन ना हो, बल्कि अनुचित के स्थान पर उचित प्रतिबंध होना ही लिबर्टी कहलाता है। यानी कि अनुचित नहीं, अगर जो उचित हो, जो सही हो, वहाँ पर रेस्ट्रिक्शन करना ही लिबर्टी है, स्वतंत्रता है, ये मैकियावेली कहता है। बाकी अभी हमने ऊपर पढ़ा ही लिबर्टी का मतलब। यहाँ पे आपको इन दोनों में रिलेशन बताना है। रिलेशन क्या बताना है आपको कि टोनी यहाँ पे क्या कहते हैं कि समानता और स्वतंत्रता एक दूसरे के विरोधी नहीं है, बल्कि ये दोनों एक दूसरे के साथी हैं, जो बिना एक दूसरे के कॉन्सेप्ट इस्टेब्लिश हो ही नहीं सकता। अगर आप देखोगे कि मान लो आपके पास एक लिबर्टी है बट इक्वलिटी नहीं है, तो वो लिबर्टी किस काम का। अगर आपके पास इक्वलिटी है बट लिबर्टी नहीं है तो वो इक्वलिटी किस काम का। तो यही पूरा कॉन्सेप्ट आपको इसके अंदर बताना है। एंड इसके बाद जो नेक्स्ट दिया गया थॉट वो दिया गया रूसो के द्वारा असमानता पर। रूस वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर हुआ जो कि फ्रांस का रहने वाला था। इसने अपनी एक बुक लिखी थी जिसका नाम था डिस्कोर्स ऑन इनइक्वालिटी। और डिस्कोर्स ऑन इनइक्वालिटी के अंदर इसने अपने कॉन्सेप्ट दिए और इसने बताया कि इक्वालिटी क्या है और इक्वालिटी कितने टाइप्स का होता है। अगर देखा जाए जो रूसो के द्वारा बताया गया है, इसने क्या कहा, जैसे कि सभी के साथ इक्वल ट्रीटमेंट करना, जो जैसा है उसके साथ वैसा करो, यानी कि डिस्क्रिमिनेशन ना करना। बट इसने कहा कि इक्वालिटी दो प्रकार का है। पहला है नेचुरल इक्वालिटी, यानी किसी को भगवान ने या नेचर ने काला बनाया, किसी को गोरा बनाया, किसी को बोना बनाया तो किसी को लंबा बनाया है, है ना, यानी कि जो नेचुरली रूप से हमारे साथ डिस्क्रिमिनेशन किया गया है। अब इसमें तो देखो कोई हम चेंज कर नहीं सकते भाई, ये तो नेचर ने किया है। लेकिन दूसरा होता है सोशल इनइक्वालिटी। अब इस समानता को समाज ने बनाया तो समाज खत्म भी तो कर सकता है। जैसे काला गोरा हमें नेचर ने बनाया है, लेकिन काले और गोरे के आधार पर हमसे भेदभाव समाज करता है, तो वह समाज की दिक्कत है ये। तो ऐसे डिस्क्रिमिनेशन जो समाज ने क्रिएट किए हैं, ये समाज ही इसको खत्म कर सकता है। तो इसके ऊपर विचार देता है अपने रूसो। और ये इक्वालिटी को दो पार्ट्स में कैटेगराइज करता है, एक होता है नेचुरल इनइक्वालिटी, दूसरा होता है सोशल इनइक्वालिटी। इसके बारे में आपको इसमें बताना है। ऐसा मानता है कि जड़े ये पूरा बताता है कि संपत्ति का एक जगह पे हो जाना, मानव जाति में अमीर और गरीब तो पैदा हुए हैं नो डाउट, बट अमीर अपने अंडर गरीबों को रखता है, शोषण करता है, तो ऐसे डिस्क्रिमिनेशन को वो खत्म करने की बात कहता है। डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, इक्वल ट्रीटमेंट होना चाहिए। नेक्स्ट है न्याय की नारीवादी समझ। देखो नारीवाद के ऊपर अभी हमने बात किया, ये इक्वलिटी की बात करते हैं, भेदभाव और जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है नस्ल जेंडर के आधार पर, ये इसको ख़त्म करने की बात करते हैं। तो उनका मेन मकसद होता है महिलाओं और पुरुषों में जो समानता है ये हो एजुकेशन फील्ड के अंदर, लेजिस्लेटिव में, इंटरनेशनल नेशनल पॉलिटिक्स के अंदर, और डोमेस्टिक वायलेंस से इनको छुटकारा मिले, रेप जैसी घटना जो बढ़ रही है ऐसी घटना ना हो, एंड शिक्षा और महिलाओं के अंदर भी लिटरेसी रेट बढ़े और प्रॉपर्टी पे, पॉलिटिक्स में, सोशल डिफेंस सभी सेक्टर के अंदर महिलाओं को उतनी ही बराबरी मिले जितनी पुरुषों को मिल रही है। तो I hope आपको जितने भी मैंने क्वेश्चंस बताए हैं ये समझ में आ गए होंगे।
I hope आपको मैंने जितने भी क्वेश्चंस बताए हैं या ब्रीफली में आपको समझ में आ गए होंगे। टाइम बहुत कम है एग्जाम्स को लेकर, इसलिए कॉन्सेप्ट को समझना और आंसर आपको बनाकर ही लिखना है, क्योंकि ये दिखने में तो थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है लेकिन सब कुछ प्रैक्टिकल है। हम अपने लाइफ से इसको रिलेट कर सकते हैं। इक्वालिटी, लिबर्टी, जस्टिस, राइट्स, ये सब कुछ हम आए दिन अपने लाइफ में सुनते भी हैं। तो इस पूरे टॉपिक की वीडियो देख लेने के बाद अगर एक बार आपने नोट्स को पढ़ डाला, तो कसम से कहता हूँ लाइफ झिंगा लाला। नोट्स को डाउनलोड करने की Link नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, एक बार Link से क्लिक करके नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए। उसमें वही लिमिटेड क्वेश्चन दिया गया है जो आपके एग्जाम में आने वाला है। फ्लो चार्ट का यूज करते हुए जो भी आपका नोट्स चाहिए आपको सिंपल उस Link पे क्लिक करना है, वाई नाउ पे क्लिक करना है, डिटेल फिल करना है, पेमेंट करते ही आपका नोट्स डाउनलोड हो जाएगा और आपके ईमेल आईडी पे सेंड कर दिया जाएगा। Then आपको उसको रीड कर लेना है और एग्जाम्स के अंदर वो सारे क्वेश्चन लिख कर आ जाना है। जो नोट्स में दिया है वही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, इसके बाहर आपको कुछ पढ़ना नहीं है। बहुत अच्छे से नोट्स बना हुआ है, लिमिटेड क्वेश्चन इसके अंदर है और 30 से 40 पेज का है ये, जिसमें आपको आधे घंटे लगेंगे और इजीली आपका एग्जाम बहुत मस्त जाने वाला है। ये Video आपको कैसे लगी नीचे कमेंट बॉक्स में बताना। इस Video को सभी जगह शेयर कर देना। टाइम बहुत कम था इसलिए मैंने सब कुछ जल्दी जल्दी में बताया ताकि आपका टाइम ज़्यादा ना लूँ और आसानी से आपको सब कुछ समझा दूं। चैनल पर नहीं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना। मिलूंगा नेक्स्ट Video के अंदर। प्यार मोहब्बत बनाए रखना। जय हिंद, जय भारत।